A very very good evening to everyone, welcome to the session. जय हिंद, वंदे मातरम। बहुत बहुत स्वागत है आपका Team Nishtha पर। Who all are joining, please leave a message. तो आज हम शुरुआत करते हैं आखिरी सेशन uh, की, ज्योग्राफी का जो हम मैराथन सेशन कर रहे हैं। uh, इसमें हमने डिस्कस किया है तीन सेशन, CDS और एनडीए 1 2024 के लिए ये सेशंस को हम डिस्कस कर रहे हैं। This is very very important. चौथा सेशन है, फाइनल सेशन है। तो आज के सेशन में हम world geography, human geography discuss करने वाले हैं और important biosphere reserve, national parks, wild life sanctuaries, ये सारे टॉपिक्स जो हैं, जो मिसलेनियस टॉपिक्स हैं, वो सारे के सारे हम कवर करेंगे। सबका बहुत बहुत स्वागत। Ankita, very very good evening. I hope my voice and video is clear to everyone. मेरी आवाज आ रही है? और शुरुआत करते हैं आज के सेशन की, बहुत इंपॉर्टेंट और आखिरी सेशन है। तो अगेन I hope सारे जो है रेडी हैं इस पर्टिकुलर सेशन के लिए। तो आइडिया here is कि इस आठ से नौ घंटे में आपका पूरा geography with conceptual clarity cover हो जाए। ठीक है जी। Vanshika, very very good evening. शुरुआत करते हैं सेशन की। चलिए, good to see. So marathon session, सबसे पहले हम डिस्कस कर लेते हैं वर्ल्ड ज्योग्राफी को। वर्ल्ड ज्योग्राफी के बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, क्वेश्चन आपके पूछे जाते हैं। देखो, वर्ल्ड ज्योग्राफी से क्वेश्चन एक तो सीधा सीधा क्वेश्चन पूछा जा सकता है, जैसे कि question last year, last year CDS 1 2023 में पूछा गया कि भाई एक आपका एक फ्रेंड है विकी, और वो घूमने गया और उसने वहां पर स्टुअर्ट आइलैंड देखा, हॉक बे देखा, प्लेंटी बे देखा, तो बताओ वो कौन सी जगह पर घूमने गया था। ठीक है, इस तरीके के क्वेश्चन जो है उसमें पूछे जाते हैं। तो अब इसमें और क्या है सेट ऑफ क्वेश्चन कि जी कौन कौन से देश, कौन से इनमें से कौन से देश में इक्वेटर क्रॉस नहीं करता है, कौन से देश में ट्रॉपिक ऑफ कैंसर क्रॉस नहीं करता है, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकन क्रॉस नहीं करता है। तो इस तरीके के क्वेश्चन भी जो है पूछे जाते हैं। विनय, आनंद, सबका स्वागत। चलो, इसकी मैंने एक ट्रिक बनाई है, ठीक है, मैंने जो अच्छे पुराने स्टूडेंट्स हैं उनको पता है ये ट्रिक, बट जो नए हैं उनके लिए इंपॉर्टेंट है। <coughs> देखो, बहुत सारी ट्रिक्स आपको नेट पे मिल जाएंगी, that is up to you to remember कौन सी ट्रिक आप याद रखना चाहते हो, बट जो मैं आपको बताने वाला हूं उसमें यह है कि ये वेस्ट टू ईस्ट चलेगा। ठीक है, वेस्ट टू ईस्ट है ताकि याद हो। अगर मान लो टफ से टफ क्वेश्चन भी पूछता है कि चार देश ऐसे दे दिए जो जहां से इक्वेटर पास करता है और फिर बोला उसको अरेंज करो वेस्ट टू ईस्ट, तो वो भी आप कर सको। ठीक है, तो इसकी ट्रिक है ईसीबी से गजब कैश, ठीक है, गजब कैश यूके से आया। ईसीबी क्या है? इंग्लिश क्रिकेट बोर्ड। ठीक है, इंग्लिश क्रिकेट बोर्ड से गजब कैश यूके से आया, और किस चीज के लिए? माइक फैक्ट्री के लिए। ठीक है, माइक फैक्ट्री के लिए। अभी इंडिया का मैच भी चल रहा है इंग्लैंड के साथ, उसमें रोहित शर्मा क्या क्या कह रहे हैं इंडिया टीम के कैप्टन, तो वो भी माइक में सुनाई दे रहा है, तो आजकल बड़ा इंपॉर्टेंट है। तो इसकी ट्रिक क्या हो गई? So Ecuador, Colombia, Brazil, Ecuador, Colombia, Brazil से साओ टॉम प्रिंसिपे, फिर हो गया आपका गैबन, कैश सी से हो गया कॉन्गो। कॉन्गो दो देश हैं, Democratic Republic of Congo, Republic of Congo, Congo river के नाम से ये पड़ा है। फिर युगांडा, कीनिया, ठीक है, फिर हो गया सोमालिया, ठीक है, फिर आपका हो गया मालदीव्स, मालदीव्स, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट, इंडोनेशिया, किरिबाती। तो ये देशों से आपका इक्वेटर क्रॉस करता है, ठीक है। तो ये एक छोटी सी ट्रिक है, ईसीबी से गजब कैश, यूके से आया for the like manufacturing of mic factory, ठीक है, या माइक फैक्ट्री के लिए ये आया, ठीक है। तो ये हो गया आपकी पहली ट्रिक जहां से इक्वेटर भूमध्य रेखा क्रॉस करती है, बहुत इंपॉर्टेंट। अब देखो इसमें ना क्वेश्चन और कैसे पूछा जा सकता है, पहले आपको ना थोड़ा दिमाग, मैप को पढ़ने का तरीका और क्वेश्चन एनालाइज करने का तरीका भी पता होना चाहिए। जैसे अब इसमें क्या हो सकता है, मान लो पूछ लिया कि कौन सा सिटी जो है वो इक्वेटर के सबसे नजदीक है, चार सिटीज दे दी और कहा कि इक्वेटर के सबसे नजदीक कौन सा सिटी है। अब अगर इनमें से मान लो आपको चार जो सिटीज दी हैं उनमें से इनकी कोई कैपिटल है, ठीक है, तो आपके दिमाग में तुरंत आना चाहिए यार इस देश से इक्वेटर क्रॉस करता है और ये इस देश की कैपिटल है या इस देश की सिटी है, तो कहीं ना कहीं मेरे को ये कंसीडरेशन में रखना है। अब मान लो कोई देश ऐसा है जहां से इक्वेटर ही पास नहीं करता, जहां से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर या ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकन पास करती है, that means आपको उसको एलिमिनेट कर देना है, ठीक है। जय हिंद, welcome. Tropic of cancer, कर्क रेखा कौन कौन से देशों से क्रॉस करती है, तो इसकी भी एक ट्रिक है, like US politicians are discussing, और दो पॉलिटिशियंस है वो आपस में क्या डिस्कस कर रहे हैं कि भाई चाइना का बड़ बड़ी ग्रोथ हो रही है, चाइना बड़ा राइज कर रहा है, कैसे कंट्रोल किया जाए। तो मैक्सिमम बेनिफिट चाहिए, ठीक है, मैक्सिमम बेनिफिट चाहिए तो कहां चलते हैं, सहारा चलते हैं, मान ले मेरी बात, वहां पर कैसे लोग हैं, बड़े साऊ लोग हैं, बिल्कुल इंडिया के भोले मानस की तरह, इंडिया में भोले मानस की तरह लोग हैं, और इस तरीके से हम चाइना को भी विन कर लेंगे, ठीक है। मतलब ये एक वो एरिया है जहां तक अभी किसी का ध्यान नहीं गया है, ठीक है। तो maximum benefit Mexico, Bahamas, Sahara से वेस्टर्न सहारा, मान ले। अब ये थोड़ा मान ले को आपको ध्यान से देखना पड़ेगा। मान ले है Mauritania, Mali, Algeria, Niger, Libya, Egypt, ठीक है, बिल्कुल सीक्वेंस में है, ये भी ध्यान रखना, ठीक है। So Mauritania, Mali, Algeria, Nigeria, Algeria, Niger, not Nigeria, ठीक है, नाइजीरिया नहीं है, नाइजर है, लीबिया, इजिप्ट। फिर उसके बाद आता है सऊदी अरेबिया, ओमान, यूएई, तीन देश हैं, सऊदी अरेबिया, ओमान और यूएई। उसके बाद इंडिया, भोले बी से बांग्लादेश, म्यांमार, चाइना से चाइना, विन से ताइवान, ठीक है, ताइवान। अब ताइवान को आप अलग से देश मानते हो या नहीं, I rest to your wisdom, ठीक है। तो चलो ठीक है, तो ये हो गया आपका ट्रिक, ठीक है, जहां से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। अब इसमें ध्यान देने वाली बात है, क्वेश्चन जैसे एक दो बार पूछा गया है, ईरान से क्रॉस करता है या पाकिस्तान से क्रॉस, तो देखो ईरान और पाकिस्तान थोड़ा सा ऊपर आते हैं, ठीक है, थोड़ा सा ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से, कर्क रेखा से ऊपर आते हैं। अब ऐसे ही एक ट्रिक है आपके इंडिया में कौन कौन से राज्यों से ये जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है वो गुजरती है, उसकी ट्रिक क्या है, राजीव गांधी आरजी मेड, वैसे राहुल गांधी भी आ सकता है आरजी, ठीक है, चलो अब जो भी बनाना चाहते हो, Rajiv Gandhi made chief justice wait for the meeting, ठीक है, वेट फॉर द मीटिंग, ठीक है। तो यहां पर गुजरात पहले है, बस ये ध्यान रखना, ठीक है। सो गुजरात, फिर आपका हो गया राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, वेस्ट बंगाल, फिर हो गया त्रिपुरा और फिर हो गया मिजोरम, ठीक है। त्रिपुरा और मिजोरम बहुत इंपॉर्टेंट है। अब इसमें क्वेश्चन कैसे पूछा गया था, कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स, कौन से राज्य की बात हो रही है, ठीक है। चार ऑप्शन राज्यों में थे, नॉर्थ ईस्ट के त्रिपुरा, मिजोरम, मणिपुर, नागालैंड। अब स्टेटमेंट्स क्या दी हैं, मतलब आपको स्टेटमेंट से पता लगाना है किस राज्य के बारे में बात हो रही है। यहां से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर गुजरता है, इसका बॉर्डर जो है म्यांमार के साथ लगता है, ठीक है जी। तो इस तरीके से आपको आइडेंटिफाई करना है, ठीक है। तो ये छोटे छोटे पॉइंट्स हैं जहां से आप उस पर्टिकुलर जगह के बारे में आइडेंटिफाई कर सकते हो। इस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। नेक्स्ट है आपका ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकन, जिसको हम हिंदी में क्या कहते हैं, मकर रेखा, ठीक है। कैप ली ब्राजील से और कैप ली ब्राजील से, उसके बाद न्यू बूट लिए कहां से, साउथ अफ्रीका से, साउथ अफ्रीका, और एमएमटी से ट्रिप बुक कराया मेक माई ट्रिप से, कहां के लिए, ऑस्ट्रेलिया के लिए, ऑस्ट्रेलिया के लिए। तो यहां पर चिले, अर्जेंटीना, पैराग्वे, ब्राजील हो गया, Namibia, Botswana, South Africa, Mozambique और मेडागास्कर, ठीक है, मोजाम्बिक और मेडागास्कर, और उसके बाद क्या हो गया आपका, ऑस्ट्रेलिया हो गया, ठीक है। तो ये देश हो गए आपके ट्रॉपिक ऑफ, जहां से कैप्रिकन क्रॉस करता है। चलो नेक्स्ट आता है जहां से प्राइम मेरिडियन क्रॉस करता है। उससे आम के बाग में आया, ठीक है, आम के बाग में आया और वहां पर कौन मिल गया, वहां पर क्वीन का बाग था वो, ठीक है, क्वीन ने देख लिया और टोक लगा दी, ठीक है, टोक लगा दी। ओके, सो उफ, ये हो गया यूके, फ्रांस, ठीक है, स्पेन, स्पेन, आम, अल्जीरिया। तो अल्जीरिया से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर भी पास कर रही थी, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, कर्क रेखा, ठीक है। फिर हो गया आपका आ, माली, ठीक है, मॉरिटीनिया, माली, माली भी cross tropic of cancer. Okay, Burkina Faso, Ghana, ठीक है, बुर्किना फासो, घाना, और उसके बाद क्वीन मॉडलैंड है आपका अंटार्कटिका में। अंटार्कटिका में एक पर्टिकुलर रीजन है जिसका नाम है क्वीन मॉडलैंड, ठीक है। तो टो, टोक से हो गया टोगो, टोगो ऊपर है, ठीक है, टोगो से ये क्रॉस करता है, तो ये हो गए देश जहां से प्राइम मेरिडियन, ठीक है, एक रेफरेंस लाइन क्रॉस करती है, जिसके ईस्ट और वेस्ट में हम कहते हैं कि हम इतने ईस्ट में हैं, इतने वेस्ट में, हम कहते हैं ना 82 डिग्री 30 मिनट्स ईस्ट में हैं, तो किसकी लाइन के रेफरेंस में बोलते हैं? हम प्राइम मेरिडियन के रेफरेंस में बोलते हैं। कल हमने, अगर आपको याद हो, लॉन्गिट्यूड्स के केस में पहले लेक्चर्स में इसको पढ़ा था, ठीक है जी। चलो अब आता है आपका Mapping वाले क्वेश्चन। अब देखो Mapping वाले क्वेश्चन को दो तरीके हैं पढ़ने के, जो आप लोग पढ़ेंगे, पढ़ेंगे मतलब अगले जो भी आपका पेपर में है लगभग कह लीजिए 40 से 45 दिन है, आपको रोज का 15-20 मिनट देने हैं Mapping में, ज्यादा टाइम नहीं देना है, 15-20 मिनट पर्टिकुलर एक, जैसे आपने ये उठा लिया, ठीक है, अफ्रीका का मैप उठा लिया, तो अफ्रीका के मैप में आपको क्या-क्या चीजें देखनी है पहले ये देख लें। फिजिकल और पॉलिटिकल दो मैप मिलते हैं, दो स्टैंडर्ड एटलस हैं, ऑक्सफोर्ड का और ओरिएंट लॉन्गमैन का, कोई भी आप ले सकते हैं, but it is very important to spend 15 minutes on that, ठीक है। ओके, अब इसमें देखो क्वेश्चन कैसे बनता है। सबसे पहले कि आपको ये ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट हो गया, जिसको हम कॉन्गो फॉरेस्ट भी बोलते हैं, कल हमने पढ़ा था, हॉट वेट इक्वेटोरियल क्लाइमेट, ठीक है। इसके ऊपर जो है आपको क्या मिलता है, साहेल रीजन मिलता है। इसके ऊपर Sudan type climate, savanna grasslands मिलते हैं। सवाना ग्रासलैंड के से जब मैं डेजर्ट की तरफ जाता हूं तो एक मेरे को साहेल रीजन मिलता है। ये रीजन आपको न्यूज़पेपर में बहुत चर्चा में रहता है। साहेल रीजन आप ऐसे समझ लो सेमी एरिड रीजन है, ठीक है, सेमी एरिड रीजन है। उसके ऊपर आपको क्या मिलता है, दुनिया का सबसे बड़ा डेजर्ट, सहारा डेजर्ट, ठीक है। फिर आपको यहां पर देखना है कि यहां पर देखोगे गल्फ ऑफ गिनी है, यहां पर बेंगुएला करंट है, ठीक है जी, यहां पर कालाहारी डेजर्ट हो गया, यहां पे नामिब डेजर्ट हो गया, कालाहारी डेजर्ट हो गया। अच्छा, यहां पर कॉन्गो रिवर है जो इक्वेटर को दो बार क्रॉस कर रही है, यहां पर एक लिम्पोपो रिवर है जो ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकन को दो बार क्रॉस कर रही है, ठीक है, यहां पर मेडागास्कर है, यहां पर मोजाम्बिक जो है चैनल है। तो ये छोटे छोटे कंसेप्ट आपको ध्यान में रखने हैं। लेक विक्टोरिया है जहां से नाइल नदी जो कि दुनिया की सबसे लंबी नदी मानी जाती है वो यहां से शुरुआत होती है, ठीक है। इसको हॉर्न ऑफ अफ्रीका बोलते हैं। यहां पे बब अल मंदाब स्ट्रेट है, ये रेड सी है, ये आपका गल्फ ऑफ एडन है। तो ये जो है इस तरीके से आपको क्वेश्चंस को देखना है। यहां पर आपको कैनरी आइलैंड्स मिलते हैं। मैं आपको एक और मैप दिखाता हूं, ये देखो, ठीक है, ये आपका इस तरीके से, सो आपने ये लीबियन डेजर्ट देखा, ठीक है, सहारा डेजर्ट देखा, ठीक है। तो ये आपको यहाँ गल्फ ऑफ गिनी आपको देखना है, ऑरेंज रिवर का बेसिन है, ठीक है। तो ये इस तरीके से इस मैप को पढ़ना है, ध्यान देना है। कोई भी एक पर्टिकुलर कॉन्टिनेंट का मैप पकड़ो, ठीक है, उसका पॉलिटिकल और फिजिकल को थोड़ा एनालाइज करो कि कौन-कौन से देश हैं, कौन-कौन सी जगहें आपने पढ़ी हुई हैं, ठीक है, कौन-कौन सी जगहें आपके दिमाग में है, उसको कंसोलिडेट करो, ठीक है। चलो अब हम जो है चलते हैं हमारे टॉपिक पे कि हम कैसे पढ़ने वाले हैं। हम बेसिकली एक या तो पूरे माउंटेन रेंजेस देखेंगे एक बार में, सारी रिवर्स को देख लेंगे, सारे डेजर्ट्स को देख लेंगे, ठीक है। चलो तो सबसे पहले माउंटेन रेंजेस को देखते हैं, ठीक है। माउंटेन रेंजेस को जो कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है माउंटेन रेंजेस के वो मैं साथ साथ आपको बताता चलूंगा। जैसे कि रॉकीज माउंटेन, ठीक है, ये क्या है, यंग फोल्ड माउंटेन्स है नॉर्थ अमेरिका में, जहां पर आपको चिनूक लोकल विंड मिली थी, कल हमने पढ़ा था, जिसकी वजह से जिसको हमने स्नो ईटर कहा था, ठीक है। तो ये हो गया रॉकी माउंटेन्स। यहां पर है सियारा निवादा। सियारा निवादा जो, uh, इफ यू रिमेंबर, जिसमें हमने पढ़ा था कि आपको डेजर्ट मिलता है, मोहावे, शीशवान डेजर्ट मिलता है यहां पर, ठीक है। फिर अपलेशन माउंटेन्स जो ओल्ड फोल्ड माउंटेन्स के रूप में हमने देखा था। फिर एंडीज माउंटेन है जो दुनिया की सबसे लंबी सरफेस पे, माउंटेन चेन है, ठीक है, Andes mountains, longest mountain chain. Then आपका एटलस, ठीक है, एटलस, दो माउंटेन रेंजेस हैं जो कंफ्यूजिंग है, एक एटलस है, एक अल्ताई माउंटेन्स है। एटलस और अल्ताई दोनों में कंफ्यूज मत करना। एटलस है आपका नॉर्थ वेस्ट अफ्रीका, ये मोरक्को वाला रीजन है, और ये आपका चाइना और मंगोलिया का जो है बॉर्डर है, ठीक है, उसमें आपको ये अल्ताई माउंटेन्स मिलते हैं। उसके बाद आपको दो बहुत सिमिलर साउंडिंग, अ, माउंटेन रेंजेस मिलती हैं, एक है एपेनाइन्स और एक है पायरेनीज। पायरेनीज और एपेनाइन्स थोड़ा, अ, सिमिलर साउंडिंग है। तो ये जो पायरेनीज है ये है आपका फ्रांस और स्पेन के बीच में, ठीक है, फ्रांस और स्पेन के बीच में। ये जो एपेनाइन्स हैं ये है आपका इटली में, ठीक है, इटली में, अ, ननिहाल में मतलब। चलिए एल्प्स माउंटेन, ठीक है, एल्प्स माउंटेन कहां पर है आपका स्विट्जरलैंड में। चलिए स्कैंडिनेवियन, अ, माउंटेन्स कहां पर है, नॉर्वे, स्वीडन, ठीक है, नॉर्वे और स्वीडन। स्वीडन अभी आज ही फॉर्मली बन गया है मेंबर किसका, नाटो का मेंबर बन गया है, ठीक है, नाटो का मेंबर बन गया है। यूराल माउंटेन क्या है, यूराल माउंटेन जो, अरे जोक किसी को समझ ही नहीं आया, ठीक है, सदर्न एल्प्स, यस, ठीक है, वो भी उस पर भी आऊंगा, वेरी गुड। ये यूराल माउंटेन्स है आपका, ओल्ड फोल्ड माउंटेन्स, ये एक नेचुरल बैरियर है यूरोप और एशिया के बीच में, यूरोप और एशिया के बीच में, ठीक है, ओके। देन हिमालयाज, ठीक है, हिमालयाज है, ठीक है, वेस्टर्न घाट्स और ईस्टर्न घाट्स हो गया, ये तो इंडिया में है ही है। uh, उसके अलावा आपका कॉकस माउंटेन, कॉकस माउंटेन भी दो हैं, ग्रेटर कॉकस, लेसर कॉकस, ठीक है, ग्रेटर कॉकस, अच्छा आ गया, okay, greater Caucasus, lesser Caucasus, Zagros mountain, ठीक है, जैग्रोस माउंटेन्स, ये हम आगे देख लेते हैं। यहां पर आप देखोगे ये जो आपका ईरान का रीजन है। अब ये देखो थोड़ा ध्यान में रखने वाली चीजें हैं, ईरान पाकिस्तान के बीच में, अ, डिस्प्यूट चल रहा था, फायरिंग हुई, ठीक है, बमबारी हुई, ठीक है, अ, बलोच ट्राइबल्स को लेकर, तो ये इस तरीके से क्वेश्चंस को पकड़ेगा, ठीक है, जो चर्चा में है। अगर आपको याद हो यूक्रेन, रशिया यूक्रेन वॉर हुई थी तो क्वेश्चन पूछा गया Odesa port, O D E double S A port है यूक्रेन में, तो इस तरीके से क्वेश्चन जो है आपका बनते हैं।
हिंदू कुश की पहाड़ियां हो गया। पामिर नॉट बहुत इंपॉर्टेंट। नॉट क्या होता है? नॉट होता है जहां से बहुत सारी माउंटेन रेंजेस निकलती हैं, ठीक है। बहुत सारी माउंटेन रेंजेस क्या होती हैं जहां से, जैसे हिंदू कुश की पहाड़ी है, काराकोरम, ट्रांस हिमालयाज, हिमालयाज हो गया, कुनलुन माउंटेन्स हो गया, त्यानशान हो गया, ठीक है। तो एक गांठ जिसे कहा जाता है, सिंपल अगर कहें गांठ, ठीक है, Pamir knot, Greater Caucasus, Lesser Caucasus, Taurus, Zagros, Elbrus mountain, ठीक है, एल्ब्रूस माउंटेन, ये भी अगेन आपका बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भी चर्चा में था, if you remember Armenia, Azerbaijan, ठीक है, जिनके बीच में नगार्नो काराबाख रीजन था, नगोर्नो काराबाख रीजन, जिसको लेकर डिस्प्यूट है दोनों के बीच में, अजरबैजान और अर्मेनिया के बीच में। अर्मेनिया जो कि क्रिश्चियन डोमिनेटेड कंट्री है, अजरबैजान जो कि मुस्लिम डोमिनेटेड कंट्री है, आपस में डिस्प्यूट है। चलो, तो ये हो गया आपकी इंपॉर्टेंट माउंटेन रेंजेस। अब हम देख लेते हैं रिवर्स को, ठीक है, इंपॉर्टेंट रिवर्स को देख लेते हैं। अब एक बार साउथ अमेरिका की रिवर्स को देख लेते हैं, ठीक है। साउथ अमेरिका की जो सबसे इंपॉर्टेंट रिवर है अमेजन, दुनिया की दूसरी सबसे लंबी नदी और लार्जेस्ट रिवर। देखो दो टर्म होते हैं, लॉन्गेस्ट और लार्जेस्ट। लार्जेस्ट क्या होता है? लार्जेस्ट होता है वॉल्यूम वाइज, ठीक है, ये होता है लेंथ वाइज, ठीक है, लेंथ वाइज। तो ये आपकी अमेजन रिवर सबसे लंबी नदी है। और यहां पर आपका जो एक बार पूछा गया है वो है Parana river, Paraguay river, Parana river, ठीक है, ये आपकी यहां पर आप देख सकते हैं पराना रिवर और ये है परागुए रिवर। यहां पर दो बहुत इंपॉर्टेंट कैपिटल सिटीज हैं, बिल्कुल ऐसे है कि ये नदी का माउथ है, नदी के माउथ के दोनों तरफ दो देशों के कैपिटल सिटीज हैं। इस तरफ मॉन्टेवीडियो है, मॉन्टेवीडियो that is Uruguay की कैपिटल है, ठीक है, और ये यहां पर है आपका ब्यूनो एरीज, ब्यूनो एरीज ये किसकी कैपिटल है? ये कैपिटल है अर्जेंटीना की। अर्जेंटीना भी चर्चा में था, अर्जेंटीना भी चर्चा में था if you remember, क्योंकि अर्जेंटीना पहले ब्रिक्स में शामिल होने वाला था पर नहीं हुआ शामिल, ठीक है, क्योंकि वहां पर नए राष्ट्रपति आ गए हैं, जेवियर मेलिएरी, मेली करके ऐसे करके नाम है उनका, ठीक है। तो ये जो है वहां पर ऐड मतलब आ गए हैं और इसकी वजह से अर्जेंटीना भी चर्चा में था। अर्जेंटीना यहां पर फॉकलैंड आइलैंड्स हैं जिसको लेकर यूके और अर्जेंटीना में एक डिस्प्यूट भी है। चलो एक छोटी सी और रिवर है ओरिनोको रिवर और मेडियारा रिवर, ठीक है, मेडिलिना रिवर और ओरिनोको रिवर। तो ये हो गई दो नदियां। आगे चलते हैं नॉर्थ अमेरिका में। नॉर्थ अमेरिका में देखो सबसे इंपॉर्टेंट जो रिवर है मिसिसिपी, ठीक है, मिसिसिपी बर्ड फुट डेल्टा बनाती है। बर्ड फुट डेल्टा मतलब जैसे पक्षी है उसका मतलब ऐसे पंजे की तरह, ठीक है, इस तरीके से डेल्टा बनाती है। और इसकी सबसे बड़ी ट्रिब्यूटरी है मिसूरी। एक रिवर है Rio Grande river, Rio Grande river. Rio Grande river के बारे में खास क्या है, ये यूएस और मैक्सिको के बीच में एक नेचुरल बाउंड्री बनाता है, ठीक है। और अगर हम बात करें Saint Lawrence river, Saint Lawrence river को यूज किया जाता है इनलैंड वाटरवेज के रूप में, ठीक है, क्योंकि ये सीधा फिर जो है अटलांटिक ओशन से कनेक्ट करती है, तो सीधा जैसे यहाँ बहुत सारी फैक्ट्रीज हैं, बहुत सारे कंपनीज, मतलब बहुत सारे मैन्युफैक्चरिंग यूनिट हैं, तो वो अगर जो भी उनको एक्सपोर्ट करना होता है वो इस नदी के थ्रू जाते हैं और फिर अटलांटिक ओशन से यूरोप की तरफ जाते हैं, ठीक है। ये किसी समय में मतलब अर्ली ट्वेंटियथ सेंचुरी में, लेट नाइनटीन सेंचुरी में ये एक बहुत बड़ा मैन्युफैक्चरिंग हब था, ठीक है, ओके। उसके बाद आपका एक छोटी रिवर आती है यूकोन, ये है आपका कहां पर, अलास्का वाले रीजन में, ठीक है। अलास्का यूएस का स्टेट है जो किसी समय पर रशिया का हुआ करता था, रशिया ने बेच दिया था, ठीक है, नाइनटीन सेंचुरी में, लगभग आज से 170 साल पहले। ओके, एनीवेज, तो यहां आगे चलते हैं फ्रेजर रिवर, मैकेंजी, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रिवर्स नहीं है। अब आपको थोड़ा ध्यान में रखना है। अब क्वेश्चन कैसे पूछेगा कि आपका एक दोस्त है घूमने गया है, ठीक है, दोस्त घूमने जाते हैं, हमें नहीं मौका मिल रहा, चलो एनीवेज, ठीक है, बेफिन बे घूम के आया, हडसन बे घूम के आया और सेंट लॉरेंस रिवर घूम के आया, तो बताओ कौन से देश घूमने गया था वो, ठीक है। तो ये इस तरीके का क्वेश्चन जो है पूछा जा सकता है, ठीक है। तो ये जो है आपको कोलोराडो रिवर, तो ये हो गए आपके इंपॉर्टेंट नदियां कहां की, नॉर्थ अमेरिका की। उसके बाद चलते हैं अफ्रीका की इंपॉर्टेंट कुछ नदियां देख लेते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट नदी है कॉन्गो रिवर। कॉन्गो रिवर जहां से इक्वेटर, मतलब कॉन्गो रिवर जो है इक्वेटर को दो बार क्रॉस करती है, ठीक है। इसके इसी कॉन्गो रिवर के नाम से दो देशों का नाम है, Democratic Republic of Congo, Republic of Congo. Okay, फिर आती है लिम्पोपो रिवर, ये ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकन को, मकर रेखा को दो बार क्रॉस करती है। एक छोटी सी रिवर है ऑरेंज रिवर, ठीक है, ये साउथ अफ्रीका में, ठीक है, ऑरेंज रिवर, जाम्बेजी रिवर, ठीक है। यहां पर छोटी छोटी लेक्स हैं, ये हम लेक्स आगे देखेंगे, Albert lake, Victoria, Tanganyika lake, Nyasa, ठीक है। नाइल रिवर जो सबसे इंपॉर्टेंट रिवर है, नाइल रिवर जो कि सबसे लंबी नदी है, ठीक है, लेक विक्टोरिया से शुरू होती है। यहां पर आपका ब्लू, पहले इसको व्हाइट नाइल बोलते हैं, ब्लू नाइल ऐड होती है, फिर उसके बाद यहां पर ये इजिप्ट में जाकर, ठीक है, यहां पर क्या बनाती है, डेल्टा बनाती है। उसके अलावा आपकी एक रिवर है नाइजर रिवर। देखो नाइजर और नाइजीरिया दोनों को कंफ्यूज मत करना, दो अलग अलग देश हैं, ठीक है। और यहां पर एक छोटी सी और रिवर है सेनेगल रिवर। तो ये कौन सी हो गई नदियां, कहां की, आपकी अफ्रीका कॉन्टिनेंट की। अब यूरोप की नदियों को देख लेते हैं। यूरोप की नदियां मेनली मॉर्निंग वाले सेशन को याद करो, मैंने आपको एक कंसेप्ट बताया था पैरेलल ड्रेनेज का। पैरेलल ड्रेनेज, पैरेलल ड्रेनेज का मतलब क्या होता है कि बहुत सारी नदियां और उसकी ट्रिब्यूटरीज लिटरली एक दूसरे के पैरेलल फ्लो कर रही हैं। तो यहां पर अगर आप देखोगे Loire, Seine, Rhine, Elbe, Oder, Vistula, ये पैरेलल नदियां हैं, एक दूसरे के, ठीक है। तो यहां पर अगर आप देखोगे लॉरे सीन, ठीक है, फ्रांस में है, बहुत इंपॉर्टेंट। राइन रिवर जो है आपकी जर्मनी की बहुत इंपॉर्टेंट रिवर है। यहां पर एक और रिवर है स्प्री, स्प्री, स्प्री नदी के किनारे पर ही जर्मनी की कैपिटल बर्लिन जो है सिचुएटेड है। तो ये ना, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे मैं एक और रिवर आपको बताना भूल गया, पोटोमैक रिवर, ठीक है, पोटोमैक रिवर वॉशिंगटन डीसी, ठीक है, जो यूएस की कैपिटल है। वैसे ही यूके की कैपिटल, यूके की कैपिटल कौन सी है? लंदन। लंदन है थेम्स नदी के किनारे पर। तो ये वाले बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो इंपॉर्टेंट देश हैं वो किस नदी के किनारे पर बसे हुए हैं, ठीक है। तो ये आपका बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये match the following type of question पूछा जाता है। ओके, सो एल्बे, ऑर्डर, विस्तुला, ठीक है, ये हो गई आपकी नदियां। फिर डेन्यूब रिवर, डेन्यूब रिवर बहुत खास है क्योंकि ये बहुत सारे देशों से होकर गुजरती है। मतलब यूरोप में देश कितने हैं, बहुत सारे देश हैं, छोटा सा एरिया है, ठीक है, मतलब ऐसे मान लो कि आप तीन चार डिस्ट्रिक्ट्स आपके आसपास के, उनको उनको मिला के एक देश है यहां पर, ठीक है। और यहां पर ब्लैक सी है, ब्लैक सी जहां पर लाइक लिटरली युद्ध चल रहा है रशिया और यूक्रेन के बीच में। तो यहां पर डी वाली जो नदियां हैं, जिनका जो डी से स्टार्ट होते हैं, डेन्यूब, नीपर, डॉन, नीस्टर, ये कहां पर ड्रेन होती हैं? ब्लैक सी में। और वोल्गा नदी जो यूरोप की सबसे लंबी नदी है, ये जाकर कहां पर मिलती है? कैस्पियन सी में जाकर मिलती है जी, ठीक है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा एक छोटी सी रिवर है रोन, और एक इटली में नदी है पो, ठीक है। ये कौन है जिसने पू को मुड़कर नहीं देखा? सो इटली में क्या है? पू है, ठीक है। तो ये हो गया पू। चलो, तो ये ये मैंने आपसे डिस्कस कर लिया है। ये आपका आता है एशिया की इंपॉर्टेंट नदियां, ठीक है, एशिया की इंपॉर्टेंट नदियां। एशिया की इंपॉर्टेंट नदियों में सबसे पहले यूफ्रेट और टिग्रिस, ये दो नदियां कहां की हैं? हाँ जी, सुमेर सिविलाइजेशन है ना। सुमेर सिविलाइजेशन किसको बोलते हैं हम? इराक की सिविलाइजेशन को, ठीक है, मेसोपोटामिया सिविलाइजेशन, यूफ्रेट और टिग्रिस, ठीक है। और इसके अलावा आपका गंगा नदी, इंडस, ब्रह्मपुत्र, ये तो हम डिस्कस कर ही चुके हैं काफी डिटेल में। येलो नदी, ठीक है जी, येलो रिवर बहुत इंपॉर्टेंट। अच्छा, एक क्वेश्चन और बनता है, yellow sea, white sea, red sea, black sea, कई सारे कलर्स पे सीज हैं। जैसे यहां पर येलो सी है, व्हाइट सी कहां पर है? कमेंट सेक्शन बॉक्स में बताओ, हिंट देता हूं, रशिया, ठीक है, रशिया के किस तरफ है। Okay, red sea, red sea लाल सागर, ठीक है, इधर अफ्रीका है, इधर वेस्ट एशिया है, बीच में लाल सागर है। ब्लैक सी, ब्लैक सी अभी हमने देखा। तो इस तरीके से क्वेश्चन आपके बनते हैं। यांगसे रिवर बहुत इंपॉर्टेंट यहां की नदी। अब देखो ये येलो रिवर और यांगसे रिवर है, यहीं पर Chinese civilization, maximum population China की आपको इसी रीजन में मिलती है, इसी रीजन में आपको चाइना की मैक्सिमम पॉपुलेशन मिलती है, क्योंकि नदी जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे हमने मॉर्निंग में डिस्कस किया था कि गंगा, ब्रह्मपुत्र, इंडस नदी जो है नॉर्थ इंडिया वाला जो एरिया है उसमें मैक्सिमम पॉपुलेशन इंडिया की आपको मिलती है।
ठीक है जी। सो रिवर्स रिव्यूड ये आप देख सकते हैं। एक हाँ आमूर रिवर है, ठीक है, ये आपका रशिया में आपको ये मिलती है, साइबेरिया वाले रीजन में। कोला पेनिनसुला के नीचे व्हाइट सी, वेरी गुड, ठीक है, व्हाइट सी बिल्कुल आप रशिया का नॉर्थ वाला पार्ट देखोगे ना आर्कटिक सी में, वहां पर आपको व्हाइट सी मिलता है, ठीक है, तो ये आपका इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा इरावदी रिवर, ठीक है, म्यांमार में, सलवीन और Mekong river, Mekong river, Mekong river को डेन्यूब ऑफ द ईस्ट भी कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि ये भी बहुत सारे देशों से होकर निकलती है। यहां पर एक proper Danube delta, sorry Mekong का डेल्टा बनता है, ठीक है, मीकोंग का डेल्टा बनता है। यहां पर एक बहुत इंपॉर्टेंट सिटी भी है, हाँ जी, कोई बता सकता है? एक father of the nation Ho Chi Minh, Ho Chi Minh city कौन से देश की है? और यहां पर एक देश ऐसा है जो लैंडलॉक्ड है, वो कौन सा देश है? लाओस। लाओस देश जो है वो क्या है? लैंडलॉक्ड है, ठीक है, तो ये ध्यान रखना है। Ho Chi Minh city, very good. किसने बताया सबसे पहले? अमे, अमे लक्ष्मी, वेरी गुड। नेक्स्ट आता है आपका ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया में क्या है? डार्लिंग एंड मुर्रे, ठीक है, डार्लिंग एंड मुर्रे, मुर्रे, चलो नाम इंटरेस्टिंग है। So Darling river, Murray river, ठीक है, सो लेक आयर। इसके अलावा गल्फ ऑफ कारपेंट्रिया, ठीक है, गल्फ ऑफ कारपेंट्रिया को ध्यान में रखना है। यहां की सिटीज के बारे में मैं कई बार बता चुक, चुका हूं। बीएससी, एमए, पीएचडी, हाँ जी, बीएससी, एमए, पीएचडी, नहीं नहीं ये मेरी डिग्रीज नहीं है, I am an engineer, ठीक है, जो हर जगह फिट हो जाता है आलू की तरह, but this is BSc, MA, Brisbane, ठीक है, सिडनी, ठीक है, कैनबरा, मेलबर्न, एडिलेड, मोटा मोटा बता रहा हूं, ठीक है, पर्थ और डार्विन। सो ये सीक्वेंस में है, मतलब बिल्कुल ऐसे क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। देखो Brisbane, Sydney, Canberra, Melbourne, Adelaide, Perth, Darwin, ठीक है, तो ये कौन से देश हो गए? इन देश, सॉरी इन देश बोल रहा हूं, इन सिटीज में ऑस्ट्रेलिया की 80% पॉपुलेशन है जी, मतलब इसी कोस्टल एरिया में, इन सिटीज में है मैक्सिमम पॉपुलेशन ऑस्ट्रेलिया की। ये बीच में तो सारा डेजर्ट है ऑस्ट्रेलिया में, खाली है, बिल्कुल खाली है। बट हाँ, यहां पर अब इन, इनके पास मिनरल्स बहुत है। इस ग्रेट ऑस्ट्रेलियन डेजर्ट में खूब भर भर के मिनरल्स हैं, ठीक है, तो ये जो है आजकल ये मिनरल्स को एक्सप्लॉइट कर रहे हैं, ठीक है। चलो नेक्स्ट हम चलते हैं लेक्स पर, ठीक है, दुनिया भर की इंपॉर्टेंट लेक्स को देख लेते हैं। चलो एक करके नॉर्थ अमेरिका से शुरू करते हैं। ग्रेट बियर लेक, ठीक है, बियर, स्लेव, ठीक है, Athabasca, salt lake, great lakes, ये थोड़ा डिटेल में बताऊंगा, इंपॉर्टेंट है। लेक विनीपेग कनाडा में बहुत इंपॉर्टेंट है, बर्फ जम जाती है सर्दियों में जाकर। लेक टिटिकाका, ठीक है, very famous lake Titicaca. Titicaca के बारे में कोई खास पॉइंट अगर कोई बताना चाहता है कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख दे, मैंने कई बार बताया है।
ओके, उसके बाद आती है अफ्रीका कॉन्टिनेंट की लेक्स, ठीक है। यहाँ पर हमने लेक विक्टोरिया तो देख ही लिया, जहाँ से आपकी नाइल रिवर जो सबसे लंबी नदी है वो शुरुआत होती है। Lake Tana, lake Tanganyika, lake Nyasa, Nyasa को मलावी रिवर भी बोलते हैं, ठीक है। लेक एल्बर्ट, ये छोटी छोटी, ये इंपॉर्टेंट क्यों है? ये Great African Rift Valley, if you remember कल का session, Great African Rift Valley वाली लेक्स हैं, क्योंकि ये एरिया जो है क्या हो रहा है, अलग हो रहा है। मैंने आपको क्या बताया था, ये एरिया इंडिया की तरफ जा रहा है, ठीक है, इंडिया की तरफ जा रहा है, ठीक है, ओके। उसके बाद आपका आता है Aral Sea, Caspian Sea. Caspian Sea भी एक लेक है। अब सी क्यों बोला जाता है? क्योंकि because of its sheer size और इसमें सैलिनिटी ज्यादा है, तो दोनों ही कारण है। जनरली जब लेक की बात करते हैं हम तो फ्रेश वाटर लेक्स की बात करते हैं, तो एक तो इसमें सैलिनिटी बहुत ज्यादा है कैस्पियन सी में, और एक साइज में बहुत बड़ा है, सी की तरह है, समुद्र की तरह है, ठीक है, ओके। सो लेक बैकाल हो गया, बलकाश हो गया, lake Ladoga. So lake Baikal very important, Russia में क्या खास है? कोई आंसर नहीं कर रहा जी, क्या हो गया? ठीक है, कोई आंसर नहीं कर रहा, प्लीज आंसर कीजिए लेक टिटिकाका के बारे में, ठीक है। लेक टिटिकाका के बारे में एक मैंने फैक्ट कई बार बताया है, इसको हनीमून लेक भी बोलते हैं, ठीक है। लोग घूमने जाते हैं यहाँ पर बाकायदा, ठीक है। ये एंडीज माउंटेन में आपको ये मिलता है, ठीक है, और बहुत अच्छी लोकेशन है, बिल्कुल ऐसे एंडीज माउंटेन में बहुत हाइट पे है ये लेक, ठीक है, हाईएस्ट नेविगेबल लेक है, ठीक है, uh, इसको हनीमून लेक भी बोलते हैं। चलो एनीवेज आगे चलते हैं। फिर आपकी फ्रेश वाटर लेक्स आती हैं, sisters must help each other, ठीक है, sisters must help each other. तो sisters must help each other में क्या है, एस से हो गया Superior Lake, must help each other Michigan Lake, ठीक है, हेल्प ह्यूरॉन लेक, ठीक है, help each other Erie, Erie Lake, ठीक है, एरी लेक, ठीक है। उसके बाद हो गया sisters must help each other Ontario Lake, Ontario Lake, ठीक है। तो ये हो गई पाँच ग्रेट लेक्स इसे बोला जाता है, यूएस और कनाडा के बॉर्डर पर है ये, ठीक है, यूएस और कनाडा के बॉर्डर पे हैं पाँच इंपॉर्टेंट लेक्स। हाँ ये रहा सुपीरियर, ह्यूरॉन, तो होम्स भी है, बट I would say कि sisters must help each other इसलिए इजी है क्योंकि सीक्वेंस में है, ठीक है, वेस्ट से ईस्ट तक। सो सुपीरियर, मिशिगन, ह्यूरॉन, एरी और ओंटारियो लेक, ठीक है। तो ये पाँच आपकी ग्रेट लेक्स बोली जाती हैं। अफ्रीका की लेक्स के बारे में हमने डिस्कस कर लिया है, ठीक है, और फिर हम चलते हैं डेजर्ट्स ऑफ द वर्ल्ड पे, ठीक है। डेजर्ट्स ऑफ द वर्ल्ड को देख लेते हैं। डेजर्ट्स में सबसे पहले हम देख लेते हैं नॉर्थ अमेरिका के डेजर्ट्स। देखो यहाँ पर आपको मिलता है सोनारन डेजर्ट। सीधा सीधा क्वेश्चन पूछा गया आपका एक बार, सोनारन क्या है? सोनारन क्या है? डेजर्ट है, को, कोल्ड करंट है, ठीक है जी, और जो इस तरीके से चार ऑप्शंस दी गई, ठीक है। तो आपको सिंपली क्वेश्चन मतलब डेजर्ट इन नॉर्थ अमेरिका, ठीक है, या फिर ये एक कोल्ड करंट है, इस तरीके का क्वेश्चन आपका पूछा गया है। तो ये आपको ध्यान में रखना है, सोनारन, ठीक है। हो सकता है पेपर में आप दिमाग में चलता रहे सोनार सोनार, ये तो कोई गोल्ड से रिलेटेड कोई चीज लग रही है, जी नहीं, ये डेजर्ट है सोनारन, ठीक है। वहां कहीं और मोहावे, शीशवान डेजर्ट, ठीक है, नाम बड़े अजीब हैं तो ध्यान रखना इसको। चलो, एटाकामा डेजर्ट दुनिया का ड्राइएस्ट डेजर्ट, ड्राइएस्ट डेजर्ट, कई बार तो बिल्कुल ना मात्र की बारिश होती है यहां पर। पैटागोनियन डेजर्ट, जिसको हम स्टेपे डेजर्ट या कोल्ड डेजर्ट के रूप में भी देखते हैं, पैटागोनियन डेजर्ट। फिर आपका आता है नामिब डेजर्ट, ठीक है, जहां पर बेंगुएला करंट है, ठीक है, कालाहारी डेजर्ट। फिर आपका आ गया सहारा डेजर्ट, ठीक है, ये हो गया आपका Arabian desert. Arabian desert, Arabian desert को भी फर्दर बहुत सारे पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, वो भी बताऊंगा। थार डेजर्ट हमारा प्यारा भारत और कुछ पाकिस्तान में भी है, ठीक है। सो फिर हो गया आपका गोबी डेजर्ट, तकला मकान, काराकुम, कजलकुम, ठीक है। ये सारे डेजर्ट्स कौन से हो गए? कोल्ड डेजर्ट। और उसके बाद आर्कटिक और Antarctic desert, that is also cold desert. Okay, उसके बाद आपका ऑस्ट्रेलिया में आता है, ऑस्ट्रेलिया ग्रेट ऑस्ट्रेलियन डेजर्ट भी है, पर ऑस्ट्रेलिया में बहुत सारे डेजर्ट हैं। Tanami desert, great sandy desert, Gibson desert, Victoria desert, Stuart Stony, Simpson, ये सारे डेजर्ट कहां पर हैं? ऑस्ट्रेलिया में है, ठीक है। अगर आप अरेबिया वाले डेजर्ट्स को देखोगे तो अल नाफूद, अल दहना, रूब अल खाली, नाम से क्लियर है जी, नाम से क्लियर है कि ये अरेबियन डेजर्ट्स होंगे, ठीक है। तो ये हो गए आपके दुनिया भर के डेजर्ट्स। अब देख लेते हैं कुछ ट्रेंचेस और स्ट्रेट्स को, ठीक है। ट्रेंचेस और स्ट्रेट्स को, ये भी आपका क्वेश्चन सीधा सीधा पूछता है। ओके, सबसे पहले तो सबसे इंपॉर्टेंट ट्रेंच कौन सी है दुनिया के सबसे डीपेस्ट? सो यहां पर मेरियाना ट्रेंच है, ठीक है, मेरियाना ट्रेंच है दुनिया की। दुनिया की स्टीपेस्ट ट्रेंच कौन सी है? ये तो होगी डीपेस्ट, डीप हो गया डेप्थ से, स्टीप हो गया स्लोप से। स्टीपेस्ट ट्रेंच कौन सी है? टोंगा ट्रेंच। टोंगा ट्रेंच में इफ यू रिमेंबर वॉल्केनो आया था जी, बहुत भयंकर वाला वॉल्केनो आया था, ठीक है। मतलब ये कहा जाता है कि दुनिया में वन ऑफ द डेडलीस्ट जो है अर्थक्वेक वॉल्केनो यहां पर आया था, क्योंकि अब यहां पर ह्यूमन पॉपुलेशन नहीं है पैसिफिक ओशन में, तो इसलिए नुकसान ज्यादा नहीं हुआ। ओके, सो ये हो गया। उसके बाद आपका एल्यूशियन ट्रेंच है, यहां पर एल्यूशन आइलैंड है, ये देखो छोटे छोटे आइलैंड्स हैं, ये भी क्वेश्चन पूछा गया एक बार, एल्यूशन आइलैंड्स कहां पर हैं, ठीक है, कौन से देश में? सो ये अलास्का यूएसए के। फिर आपका क्यूराइल ट्रेंच है, जापान ट्रेंच, नाम से क्लियर है जापान में होगा। Izu Ogasawara trench, Philippine trench, Challenger Deep, Bougainvillea trench, Kermadec trench. तो ये बेसिकली क्या है? पैसिफिक रिंग ऑफ फायर है, ठीक है, पैसिफिक रिंग ऑफ फायर है। फिर उसका पेरू चिले ट्रेंच है, मिडल अमेरिका ट्रेंच है। तो ये कुछ हो गई आपके इंपॉर्टेंट ट्रेंचेस। अब हम कुछ चैनल्स और स्ट्रेट्स को देख लेते हैं। देखो इसमें बहुत ज्यादा आपको डिटेल में नहीं, लोकेशन आपको पता होनी चाहिए। मोजाम्बिक, सो मोजाम्बिक और मेडागास्कर के बीच में क्या होगा? मोजाम्बिक चैनल होगा जी। अगुलहास करंट है यहां पर, अगुलहास करंट, ठीक है, वार्म करंट है एक आपकी। Okay, Magellan Strait Pacific Ocean और अटलांटिक ओशन को क्रॉस जोड़ता है। तो आप साउथ अमेरिका में अर्जेंटीना में आएंगे तो यहां से आप ये देखो, ये वाला रीजन जो है इस तरीके से आप क्रॉस करके जा सकते हैं। तो ये आप लिटरली अर्जेंटीना और चिले वाले रीजन से क्रॉस होके जाते हैं, ठीक है। तो ये हो गया आपका मैगलिन स्ट्रेट, ठीक है। बब अल मंदाब स्ट्रेट बहुत फेमस, बहुत फेमस, ठीक है। यहां पर ही आपको वो पायरेट्स ऑफ सोमालिया मिलते हैं, ठीक है। अभी रिसेंटली भी हम हमारे हमारी नेवी ने जो है रेस्क्यू किया था, ठीक है, भारतीय भारतीयों को, ठीक है। सो रेड सी और गल्फ ऑफ एडन, यहां पर आपको क्या मिलता है? Suez, Suez canal, Gulf of Suez. यहां पर क्या है? गल्फ ऑफ अकाबा, ठीक है, गल्फ ऑफ अकाबा, ठीक है। बीच में इजराइल ने कहा था कि हमें आप फंडिंग कीजिए, दुनिया भर को कहा फंडिंग कीजिए, यहां से हम एक कनाल बनाएंगे, जैसे सुएज कैनाल बनी हुई है। इजिप्ट का बेचारे का धंधा बंद हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि इजिप्ट को हर साल बिलियंस ऑफ डॉलर्स जो है कमीशन में आता है सुएज कैनाल की वजह से, ठीक है जी। आ, हाँ, आई बिल्कुल ठीक, I N S नहीं, वेरी गुड, किसने बताया? अमे, वेरी गुड, ठीक है। नेक्स्ट आता है केप कैनरेवल, ठीक है। केप कैनरेवल ये यूएसए का, ठीक है, ये जो चोंच सी निकल रही है ये बहुत फेमस बीच है यूएसए का, मियामी बीच। जैसे इंडिया में आप समझ लो कि गोवा फेमस है, वैसे यूएस में ये मियामी बीच फेमस है, ठीक है। ये केप कैनरेवल जो है, जैसे हमारा सतीश धवन स्पेस सेंटर है श्री हरिकोटा, वैसे ही केप कैनरेवल है। ये फ्लोरिडा स्टेट में है, ये यूएस का स्पेस लॉन्चिंग सेंटर है, ठीक है जी। ड्रेक पैसेज, ड्रेक पैसेज कहां है? अर्जेंटीना और हाँ जी अंटार्कटिका के बीच में ये रहा ड्रेक पैसेज। यहां पर ये फॉकलैंड आइलैंड्स को भी देख लीजिए, ये साउथ जॉर्जिया को भी देख लीजिए, ठीक है। तो ये सीधा सीधा क्वेश्चन आपका बनता है। ओके, हॉर्मुज स्ट्रेट, ठीक है, पर्शियन गल्फ है, ठीक है, पर्शियन गल्फ यहां पर आप देख सकते हैं, ये है हॉर्मुज स्ट्रेट। स्ट्रेट क्या था? एक नैरो वाटर बॉडी जो दो बड़ी वाटर बॉडीज को मिलाती है, ठीक है। हॉर्मुज स्ट्रेट बहुत इंपॉर्टेंट, क्योंकि दुनिया भर का तेल, कच्चा तेल, ठीक है, क्रूड ऑयल यहीं से होकर गुजरता है, मतलब मैक्सिमम परसेंटेज। बॉस्फोरस स्ट्रेट, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट। सो ए के फोर्टी सेवन, ए के फोर्टी सेवन से ब्लैक बॉस ने बहुत मारा, बहुत दर्द हुआ। ब्लैक बॉस ने मारा, ठीक है, दर्द हुआ, आवाज आई एजी ओजी, लो जी सुनो जी, ठीक है। तो ए के से क्या हो गया, अजोव सी, अजोव सी, एजोव सी, और ये हो गया कर्च स्ट्रेट, कर्च स्ट्रेट, ठीक है। जैसे ए के फोर्टी सेवन के बट, बट होता है जो पीछे लकड़ी वाला पार्ट होता है, उससे मारा, ठीक है। फिर ब्लैक सी, ठीक है, तो ये Azov Sea, Kerch Strait, Black Sea आ गया। फिर बॉस, बॉस से बॉस्फोरस स्ट्रेट, तो यहां पर आ गई बॉस्फोरस स्ट्रेट, मारा, मरमरा सी, ठीक है, फिर डार्डिनल स्ट्रेट, फिर आपका एजियन सी, सारी स्ट्रेट हो गई एक बार में, ठीक है। दोबारा से देख लो, A K forty seven, so Azov Sea, Kerch Strait, Black, Black Sea, Bos, Bosporus Strait, Marmara Sea, ठीक है। उसके बाद क्या आ गया आपका डार्डिनल स्ट्रेट, दर्द से, फिर एजियन सी, ठीक है। तो ये I hope आपको ट्रिक याद रहेगी, ठीक है। तो ये सारे के सारे, अ, स्ट्रेट्स हो गए। यहां पर तीन स्ट्रेट्स हमने एक बार में डिस्कस कर ली, सो कर्च स्ट्रेट, बॉस्फोरस स्ट्रेट और डार्डिनल स्ट्रेट, ठीक है जी। चलो बॉस्फोरस स्ट्रेट डिस्कस हो गया है। अ, नेक्स्ट आपका आता है बबल मंदाब, मलक्का स्ट्रेट, बहुत इंपॉर्टेंट, ठीक है। मलक्का स्ट्रेट को एक बार देख लेते हैं। ये है आपकी मलक्का स्ट्रेट, अ, मलेशिया और इंडोनेशिया के बीच में, सिंगापुर भी वहीं पर आता है। English Channel, uh, Strait of Dover, ठीक है, डोवर यहां पर एक सिटी है, अ, कह सकते हैं पोर्ट है इंग्लैंड में, तो उसी के नाम से स्ट्रेट ऑफ डोवर है। यहां पर इंग्लिश चैनल है, मतलब अननेसेसरली ज्यादा फेमस किया हुआ है अंग्रेजों ने, ठीक है जी। अंग-, अंग-, इंग्लिश चैनल को क्रॉस कर लिया, ये कर लिया, ठीक है। एक नॉर्मल वो है, मतलब एक देखो चैनल क्या होता है, स्ट्रेट नैरो होता है, चैनल बड़ा होता है, ठीक है। तो Strait of Dover, English Channel. Next आता है डेनमार्क स्ट्रेट। आइसलैंड और ग्रीनलैंड के बीच में आपको डेनमार्क स्ट्रेट मिलती है, ठीक है, डेनमार्क स्ट्रेट मिलती है। और यहां पर आपको फेरो आइलैंड डेनमार्क, तो ये आपको शेटलैंड आइलैंड्स भी मिलते हैं, शेटलैंड आइलैंड्स, ये सीधा सीधा क्वेश्चन बनता है। ओके, तो हाँ, डेविस स्ट्रेट, ठीक है, डेविस स्ट्रेट है आपका ग्रीनलैंड और बेफिन आइलैंड के बीच में। <clears throat> न्यूजीलैंड में अब देखो क्वेश्चन क्या पूछा गया था last year, last year CDS 1 2023 में क्या पूछा, बे ऑफ प्लेंटी, एक दोस्त है आपका, वो घूमने गया, उसने बताया मैंने बे ऑफ प्लेंटी घूमा, हॉक बे घूमा और मैंने ये स्टीवर्ट आइलैंड घूमा, स्टीवर्ट आइलैंड घूमा, तो बताओ वो कौन से देश घूमने गया था, ठीक है। सो दैट वाज न्यूजीलैंड। तो इस तरीके से आपके क्वेश्चन बनते हैं। यहां पर अब एक छोटा सा स्ट्रेट है कुक स्ट्रेट, ठीक है। यहां पर न्यूजीलैंड में दो इंपॉर्टेंट आइलैंड्स हैं, North Island, South Island. North Island में आपको एक सिटी बहुत इंपॉर्टेंट मिलता है, हैमिल्टन, ठीक है। यहां की कैपिटल क्या है, ऑकलैंड, ठीक है। यहां पर साउथ आइलैंड में क्राइस्ट चर्च, पूरे न्यूजीलैंड की पॉपुलेशन कितनी है जी? इक्यावन लाख, मात्र इक्यावन लाख, ठीक है। इतना तो हमारे एक आध डिस्ट्रिक्ट में, उस डिस्ट्रिक्ट को भी हम कहते हैं ठीक है जी नॉर्मल डिस्ट्रिक्ट है, ठीक है, इससे ज्यादा तो दिल्ली या हमारी मेट्रो सिटीज के। एनीवेज, तो ये पूरे जो है न्यूजीलैंड की पॉपुलेशन है। तो यहां पर आपको क्वेश्चन जो है इस तरीके से बनता है, three King Island, North Cape, ठीक है, तो ये आपको Bay of Plenty, Great Barrier Island, ठीक है, ये ध्यान में रखना है। अच्छा, मैंने sorry sorry I am really sorry, I am really sorry, capital Wellington, I am really sorry if I have given the wrong information, I correct myself, ठीक है जी, यस, uh, ठीक है, correct myself, please, I stand myself correct, please इसको करेक्ट कर लीजिएगा, Wellington. Okay, Strait of Malacca, ठीक है, Strait of Malacca, Strait of Malacca जो है ये हमने डिस्कस कर लिया है मलेशिया और इंडोनेशिया के बीच में, ठीक है, यहां पर सिंगापुर। नेक्स्ट आता है बास स्ट्रेट, ऑस्ट्रेलिया, और यहां पर एक छोटा सा आइलैंड है ऑस्ट्रेलिया का, Tasman Island, Tasman Island that is Bass Strait, ठीक है, बास स्ट्रेट। तो ये मैंने आपको बताया था, ब्रिसनी, ब्रिस्बेन, सिडनी, कैनबरा, मेलबर्न, ठीक है, एडिलेड, पर्थ और डार्विन, ठीक है, ये मैंने आपको ट्रिक इसकी बता दी है। टॉरेस स्ट्रेट क्या है? ऑस्ट्रेलिया के नॉर्थ में अगर आप देखेंगे, ऑस्ट्रेलिया के नॉर्थ में यहां पर आपको टॉरेस स्ट्रेट मिलता है, ठीक है, इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट आता है ten largest islands in the world, ten largest islands in the world, ये भी क्वेश्चन आपका एक बार पूछा गया। इसकी छोटी सी एक ट्रिक है, घबराना नहीं है, ठीक है, घबराना नहीं है, बड़े मगरमच्छ भी अगर सामने हो वरना गेम एंड, ठीक है। मतलब जैसे कई बार आप लोग, कई बार स्टूडेंट कहते हैं कि सर वो बहुत तैयारी करके बैठा है या बहुत तैयारी करके बैठी है, दो साल से तैयारी कर रहा है, ठीक है, हम कहां पर टिकते हैं। तो आपका कंपटीशन किसके साथ है? आपके खुद के साथ है। लाइफ में एक बेसिक सा रूल है, आपका कंपटीशन, बहुत बार बहुत लोग घबरा जाते हैं कि बहुत कंपटीशन है, जी नहीं, आपका कंपटीशन आपके खुद के साथ है, तो घबराना नहीं है, बड़े मगरमच्छ भी अगर सामने हो वरना गेम एंड, ठीक है जी। चलिए ग्रीन, ओके, तो अब घबराना नहीं है। सो सबसे पहले ग्रीनलैंड, ठीक है, एन से क्या हो गया, न्यू गिनी आ, नहीं है बड़े, बी से हो गया बोर्नियो, मगरमच्छ से मेडागास्कर, ठीक है जी, फिर भी, भी से हो गया बेफिन आइलैंड, और उसके बाद आपका हो गया एस, एस से हो गया सुमात्रा आइलैंड, एच से हो, हो से हो गया होन्शू आइलैंड, हो, हो होन्शू आइलैंड, ठीक है, फिर उसके वरना वी से हो गया विक्टोरिया, विक्टोरिया आइलैंड, जी से हो गया आपका ग्रेट ब्रिटेन, और ई से हो गया एलेंस, एलेस्मेर आइलैंड, ठीक है। तो ये ट्रिक होगी पूरी की पूरी, घबराना नहीं है, बड़े मगरमच्छ भी अगर सामने हो वरना गेम एंड। तो ये सारे के सारे दस आइलैंड्स, टॉप के टेन आइलैंड्स आपने सीक्वेंस में याद कर लिए हैं। इतना भी अगर आपको याद रह गया ना तो पेपर में you can identify कि कौन सा है, सेकंड कौन सा है, या चार आइलैंड में से दे देगा, उनमें से हो सकता है ये यूपीएससी अब और क्या करता है, उसको पता है कि स्टूडेंट ने ये तीन याद रख रखे हैं, वो क्या करेगा, इन चार को देगा और इनमें से पूछेगा इनमें से सबसे बड़ा कौन है, ठीक है, वहां पर फिर जो है गड़बड़ हो जाती है। तो अगर आपको ट्रिक याद है you will be able to answer that question. चलो नेक्स्ट आता है इंटरनेशनल जो आपकी बाउंड्री लाइंस, ये भी आपका इंपॉर्टेंट है। इसमें ड्यूरैंड लाइन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, मतलब I am expecting a question on this, ठीक है। ड्यूरैंड लाइन हो गया, मालदीव्स पे, लक्षद्वीप पे क्वेश्चन, इन पे क्वेश्चन आपके बन सकते हैं क्योंकि ये बहुत ज्यादा चर्चा में थे। Okay, so international boundary line, Radcliffe line, तो इसकी छोटी सी ट्रिक है रेड पिन, रेड पिन अगर जिसको याद नहीं होता, वैसे तो याद रहना चाहिए रेड क्लिफ लाइन, ठीक है। रेड क्लिफ, साइरल रेड क्लिफ, ठीक है, बैरिस्टर थे, इंडिया और पाकिस्तान का विभाजन बैठ के दिल्ली में किया उन्होंने। सो इंडिया और Pakistan, Radcliffe, so red, sorry, हाँ, पिन, पिन मतलब पाकिस्तान और इंडिया, पाकिस्तान और इंडिया, I N से इंडिया हो गया। ओके, अपना स्थान दूर है, अफगानिस्तान, अफगानिस्तान अपना, अपना मतलब अपना, ठीक है, स्थान पाकिस्तान दूर से ड्यूरैंड लाइन, ठीक है, I M C M, मैं नहीं कह रहा हूं, ट्रिक है ये, ठीक है, I M C M, सो ये कौन सा हो गया, आई से इंडिया, सी से चाइना और एम से हो गया मैकमोहन लाइन, वैसे भी इजी है मैकमोहन लाइन तो, ठीक है। पोस्ट ग्रेजुएशन इन हिंदी, ठीक है, post graduation in Hindi, so PG in Hindi, so ये क्या है आपका, पोलैंड और जर्मनी, ठीक है, पोलैंड और जर्मनी के बीच में क्या है, हिंडनबर्ग लाइन है। पोलैंड और जर्मनी के बीच में कौन सी लाइन है, हिंडनबर्ग लाइन है, ठीक है। मैगी फ्रीजर में नहीं है, उसे फ्राई कर रहे हैं, ठीक है, मैगी फ्रीजर में नहीं है, उसे फ्राई कर रहे हैं, ठीक है। Maginot line, Maginot line France और जर्मनी के बीच में, फ्रांस और जर्मनी के बीच में है, और फ्राई, फ्राइड, सिगमेंट फ्राइड, ठीक है, ये, अ, सिग फ्राइड लाइन, सिगमेंट फ्राइड बोल रहा हूं, सिग फ्राइड लाइन, ठीक है। तो ये आपकी लाइन इसके बीच में आती है। तो फ्रांस और जर्मनी के बीच में दो लाइंस है, मैगी नॉट लाइन है और सिग फ्राइड लाइन है। Okay, Kanha this is for you, ठीक है, Kanha this is for you. So Canada और यूएस, कनाडा और यूएस के बीच में फोर फोर्टी नाइन पैरेलल है, फोर्टी नाइन पैरेलल, ठीक है। Men are fine, men are fine में क्या है, सो दिस वाज आपका आर रशिया, फाइन एफ से, uh, फिनलैंड, ठीक है, मैनरहेम लाइन, ठीक है, men are fine, so men से मैनरहेम, आर फाइन, फाइन से फिनलैंड और आर से रशिया, ठीक है। तो ये होगी आपकी ट्रिक। आई होप ये ट्रिक आपको पेपर में हेल्प करेंगी टू रिकॉल द थिंग्स, ठीक है। अगर आपको अच्छी लग रही हैं ये tricks, please do share the with other students as well, ठीक है। सेवनटीन्थ पैरेलल नॉर्थ और south Vietnam, thirty eight parallel north, forty nine parallel हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है, ठीक है। तो ये हो गए आपके कुछ इंपॉर्टेंट बाउंड्री लाइंस। Thirty eight parallel, South Korea और नॉर्थ कोरिया के बीच में युद्ध अभी भी खत्म नहीं हुआ है।
53 का वॉर जो है वो ऑफिशियली सीज फायर है, बंद नहीं हुआ है वो वॉर, वॉर अभी भी। मतलब देखो वॉर बंद नहीं हुआ मतलब कहने का मतलब क्या अभी भी वॉर चल रहा है नॉर्थ कोरिया साउथ कोरिया के बीच में? तो आंसर इज टेक्निकली यस, ठीक है, प्रैक्टिकली नो। उसका रीजन क्या है कि ऑफिशियल डिक्लेरेशन होती है, जब दो देशों के बीच में लड़ाई होती है उसके बाद समझौता हो जाता है, तो एक ऑफिशियल डिक्लेरेशन आता है दोनों देशों के बीच में कि हम समझौता हो गया है, पर उनमें नहीं हुआ है, तो ऑफिशियली लड़ाई अभी भी है उनमें, ठीक है। चलो फोर्टी नाइन्थ पैरेलल, ओके, तो ये हमने डिस्कस कर लिया है अफ्रीका। देखो ये आपको ध्यान में पढ़ना है। अब ये जैसे आपका जो मैप है, ठीक है, टेंशन इज ओके, हाँ टेंशन इज गोइंग ऑन, हाँ टेंशन तो चल ही रही है, टेंशन तो पिछले मतलब it is like India Pakistan, North Korea South Korea, Israel Palestine, ठीक है, ये वो वाले इश्यूज हैं जो it is like burning for the last seventy years. Okay, so यहां पर रेड सी, टिग्रिस, यूफ्रेट्स, ठीक है, ये आपको लियोस प्लेट्यू, इस मैप को आपको थोड़ा सा ध्यान से देखना है। दस मिनट जो है कितना कंसंट्रेशन से अब आपको रिकॉल करना है जो हमने क्लास में डिस्कस किया। अच्छा हाँ, अच्छा नीपर डॉन बताया था, नीस्टर बताया था, अच्छा वोल्गा बताया था, सबसे लंबी नदी है, अच्छा कैस्पियन सी में जाती है, कैस्पियन सी की सैलिनिटी ज्यादा है जो है ब्लैक सी से, अच्छा ये भी बताया था, ठीक है। अब देखो यहां पर लेवांतेन सी है, लेवांत सी। अब ये जो मिडल ईस्ट वाला इलाका है, मिडल ईस्ट वाला जो Israel, Palestine, Syria, Lebanon, Jordan, बहुत इंपॉर्टेंट है, सिनाई पेनिनसुला, ये तो मतलब इस पे क्वेश्चन कई बार पूछा जा चुका है यूपीएससी के अलग एग्जाम्स में। जब मैं अलग-अलग एग्जाम्स की बात करता हूं तो मैं मेनली तीन एग्जाम्स की बात कर रहा हूं इस सेशन में, CDS, एनडीए एंड सीएपीएफ, ठीक है। चलो उसमें आप सिविल सर्विसेज को भी इंक्लूड कर सकते हो, उसमें भी बहुत रेगुलरली क्वेश्चन पूछता है। एनीवेज, तो ये हो गया आपका ये वाले क्वेश्चंस, ठीक है, ये मैप हो गया। आगे चलते हैं अब अब, ठीक है। सिमिलरली आपको यहां पर भी देखना है कि अच्छा हाँ डेजर्ट हो गया, ये गिब्सन डेजर्ट हो गया, ठीक है, यहाँ पर्थ हो गया, steep point, Tropic of Capricorn, Pilbara region, Kimberley plateau बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, गल्फ ऑफ कैरपेंट्रिया, तो ये आपको ध्यान देना है। प्रेरीज, ठीक है, यहां पर Hudson Bay, Labrador Sea, Davis Strait हमने देखा था अभी, ठीक है, गल्फ ऑफ मैक्सिको, ठीक है, युकातान पेनिनसुला, ये इंपॉर्टेंट है, ये युकातान पेनिनसुला ये मैक्सिको में, ठीक है। फिर उसका आपके बाद इस्थमस ऑफ पनामा है, इस्थमस ऑफ पनामा।
Uh, नहीं वैसे Mapping को करने का तरीका मैंने आपको बहुत सारी ट्रिक्स भी बताई हैं, देखो, ठीक है, वो ट्रिक्स भी हैं जिससे आप उन चीजों को याद रखोगे, जैसे equator, Tropic of Capricorn, Tropic of Cancer, ये हमने डिस्कस कर ली, आइलैंड्स की डिस्कस कर ली, ठीक है, इतनी सारी ट्रिक्स हमने डिस्कस कर ही ली हैं, ठीक है, हवाईन आइलैंड्स। इसके बाद आपका ये ओशियंस, दुनिया के जो ओशियंस हैं, अब हम कहते हैं ना ये इंडियन ओशन है, ये अटलांटिक ओशन है, ये पैसिफिक ओशन है, कहां तक है ये ओशन, ठीक है, इसकी बाकायदा बाउंड्री मार्क्ड है, बिल्कुल क्लियरली मार्क्ड है, ठीक है। स्लो पढ़ाइए, ठीक है, स्लो का टाइम नहीं है, पेपर है, ठीक है, बहुत सारे सब्जेक्ट डिस्कस करने हैं, ठीक है। चलो, तो स्लो के लिए पढ़ाई होती है एक साल पहले, आठ महीने पहले, छह महीने पहले, जिसमें हम धीरे धीरे करके पढ़ाई करते हैं। चालीस दिन पहले स्लो पढ़ाई नहीं होती है, उस टाइम पे Crash Course ही होता है भाई साहब। चलो <coughs> चलो, ये अफ्रीका कॉन्टिनेंट है, ये केप, ठीक है, केप टाउन है, और यहां पर ये आपका कौन सा है, तस्मानियन आइलैंड है, तस्मानियन आइलैंड। तो ये कौन सा हो गया, इंडियन ओशन हो गया। उसके बाद अटलांटिक ओशन में यहां पर अगर आप देखेंगे अर्जेंटीना और ये केप टाउन, ये हो गया आपका अटलांटिक ओशन, ठीक है। उसके बाद आपका ये हो गया पैसिफिक ओशन। तो ये प्लीज इसको ध्यान में रखना है, ये आपकी बाउंड्रीज यहां पर क्लियरली मार्क की जाती हैं। ओके, साउथ अमेरिका में अमेजन बेसिन, टीटीकाका लेक हमने देख लिया, माका पिचू, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट सिविलाइजेशन, ठीक है, ओल्ड पेरू सिविलाइजेशन की बात जब हम करते हैं, ठीक है, Atacama desert, Rio de Plata, ठीक है, पंपाज, पंपास, पंपास कहां पर पढ़ा था हमने, कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखो, कल पढ़ा था पंपाज, काम्पोज, काम्पोज, पंपाज, लानोज क्या है, कमेंट सेक्शन बॉक्स में जल्दी से लिख दो, ठीक है। पेटागोनियन डेजर्ट हो गया, एंडीज माउंटेन, ये हमने डिस्कस कर लिया है। चलो ऑस्ट्रेलिया एंड हाँ, ये तीन पैसिफिक ओशन में तीन सेट ऑफ आइलैंड्स हैं, ठीक है जी, ग्रासलैंड्स हैं। अच्छा ये भी बताओ भाई, थोड़ा सा थोड़ा स्पेसिफिक बताओ कि कौन सा टेम्परेट ग्रासलैंड है, कौन सा ट्रॉपिकल ग्रासलैंड है, ये भी इंपॉर्टेंट है, थोड़ा सा दिमाग लगाओ और इंपॉर्टेंट है। तो माइक्रोनीशिया, नीशिया होता है आइलैंड्स, ग्रुप ऑफ आइलैंड्स, ठीक है। तो ये छोटे छोटे आइलैंड्स हैं, मेरियाना आइलैंड है, ठीक है, मार्शल आइलैंड जो कि यूएसए के अंडर है, ठीक है, किरीबाती, फिर आपका ये मेलेनीशिया है जिसमें सबसे बड़ा आइलैंड है न्यू गिनी, ठीक है, न्यू गिनी, और बिस्मार्क, सोलोमन आइलैंड जिसको लेकर चर्चा चल रही है, चाइना यहां पर पहुंच गया है, यूएस पहुंच गया है, छोटा सा आइलैंड है, छोटा सा आइलैंड है, तो मतलब यूएस, चाइना, बड़े बड़े देश कह रहे हैं भाई साहब आप हो बहुत इंपॉर्टेंट पार्टनर हमारे, ठीक है। सो वनातु आइलैंड्स, फिजी, वनातु ने कहा था कि भाई साहब ग्लोबल वार्मिंग को रोकिए नहीं तो हम पूरा डूब जाएंगे, ठीक है।
ओके, फिर आपका आता है ये पॉलिनेशिया। पॉलिनेशिया बहुत सारे आइलैंड्स ऐसे समझ लो। सो न्यूजीलैंड आता है इसमें पूरा का पूरा, टोंगा, कर्माडेक, कुक आइलैंड, ठीक है, समोआ, टुवालू, टुवालू दुनिया का लीस्ट विजिटेड कंट्री कहा जाता है इसे, ठीक है, लीस्ट विजिटेड कंट्री। तो ये आपके छोटे छोटे आइलैंड्स हो गए यहाँ पर, ठीक है। पुश्ताज हंगरी में है, ठीक है, ग्रासलैंड्स, चलो ठीक है, please keep that in mind, important, ठीक है। टर्किश, टर्किश स्टेट ये हमने डिस्कस कर लिया, डार्डिनल स्टेट वगैरह। यूके, ठीक है, कई बार हम England, UK, Great Britain interchangeably use करते हैं, but that is not true, ठीक है जी। सबसे पहले तो अब देख लेते हैं ग्रेट ब्रिटेन क्या है, ठीक है जी। ग्रेट ब्रिटेन जो है आपका, आ, उसमें <coughs> एक देखो इंग्लैंड, वेल्स और स्कॉटलैंड, ठीक है, इंग्लैंड, वेल्स और स्कॉटलैंड, ठीक है, तो ये आपका ग्रेट ब्रिटेन, ठीक है, नदर्न आयरलैंड, उसमें आपका यूके में ये आता है, ठीक है, यूके में आता है जब नदर्न आयरलैंड भी ऐड हो जाता है, ठीक है। और इसमें छोटे-छोटे कुछ और आइलैंड्स भी हैं, ठीक है, वो भी इंक्लूड होते हैं यूनाइटेड किंगडम में, ठीक है। चलो नेक्स्ट हम चलते हैं Environment Ecology पे। Environment Ecology पे सबसे पहले Environment Ecology में डिस्कस कर लेते हैं। Environment के दो कंपोनेंट्स होते हैं, बायोटिक फैक्टर्स और एबायोटिक फैक्टर्स। एबायोटिक फैक्टर अजैविक, ठीक है, अजैविक मतलब जो जीवित नहीं है। So energy, radiation, temperature, water, wind, fire, gravity, topography, ये सारी चीजें क्या आती हैं, एबायोटिक फैक्टर। बायोटिक जो जीवित हैं, जैविक हैं, green plants, non green plant, decomposer, parasite, symbionts, animal, man, तो ये किसमें आ गए, ए, सॉरी बायोटिक फैक्टर्स में आ गए, ठीक है। सो कंपोनेंट्स ऑफ Environment, देखो अब सबसे इंपॉर्टेंट है levels of organisation, levels of organisation. अब देखो यहां पर समझने की कोशिश करो, atom, molecule, protoplasm, cells, tissue, organ, ये यहां तक हम कहां पर पढ़ाई करते हैं, यहां तक की पढ़ाई हम करते हैं बायोलॉजी में। बायोलॉजी में organism, population, community, ecosystem, biome, biosphere, ये हम डिस्कस करेंगे Ecology Environment में। इसके ऊपर अर्थ, सोलर सिस्टम, गैलेक्सी, ये हमने डिस्कस किया था यूनिवर्स सोलर सिस्टम में, ठीक है, तो इसको भी डिस्कस करेंगे। आज का सेशन हम इसमें डिस्कस करने वाले हैं, ऑर्गेनिज्म से लेकर बायोस्फीयर रिजर्व तक, ठीक है, बायोस्फीयर तक, सॉरी, ठीक है। अब सबसे इंपॉर्टेंट आता है कि ये इसको कैसे डिफाइन करें, ठीक है। सबसे पहले देखो एक इंडिविजुअल की बात है, कोई भी इंडिविजुअल, मान लो यहां पर जैसे एग्जांपल दिया बारहसिंगा है, ठीक है, तो ऐसे करके एक पर्टिकुलर एरिया में बहुत सारे बारहसिंगा होंगे सिर्फ, तो उसको क्या कहेंगे, पॉपुलेशन, मतलब बारहसिंगा की पॉपुलेशन, या कोई भी जानवर ले लो, डॉग, कैट, कुछ भी। अब कम्युनिटी, अब सिर्फ बारहसिंगा तो नहीं होंगे उस जगह पे, ठीक है, उसमें cats, dogs, deer, tigers, plants और बहुत सारे एनिमल्स, तो ये क्या हो गई कम्युनिटी। फिर आता है इकोसिस्टम।
इकोसिस्टम क्या होता है? एक इंडिपेंडेंट फंक्शनल यूनिट होता है, स्मॉलेस्ट यूनिट है जो अपने आप में इंडिपेंडेंट है। इसका एक छोटा सा एग्जांपल मैं हमेशा देता हूं, फैमिली, ठीक है। फैमिली जैसे एक छोटा इकोसिस्टम है जिसमें ग्रैंड पेरेंट्स हैं, पेरेंट्स हैं, बच्चे हैं, एक इंडिपेंडेंट फंक्शनल यूनिट की तरह काम कर रहा है, पूरे समाज में एक यूनिट की तरह काम कर रहा है फैमिली, ठीक है। तो वैसे ही इकोसिस्टम आता है जिसमें अलग-अलग कम्युनिटीज जहां पर बायोटिक और एबायोटिक फैक्टर्स मिलकर काम करते हैं और इस तरीके से काम करते हैं कि वो इंडिपेंडेंट फंक्शनल यूनिट होता है, जैसे वेटलैंड्स है, ठीक है। फिर इस तरीके से बहुत सारे इकोसिस्टम जब मिलते हैं तो उसको बोलते हैं बायोम, जैसे डेजर्ट बायोम, ठीक है, डेजर्ट बायोम या जैसे ग्रासलैंड बायोम, ठीक है। फिर उसके बाद आपका आता है बायोस्फीयर। बायोस्फीयर क्या है? जहां पर लाइफ पॉसिबल है, लिथोस्फीयर, हाइड्रोस्फीयर और एटमॉस्फेयर कंबाइन करते हैं, ठीक है। लिथोस्फीयर, हाइड्रोस्फीयर और एटमॉस्फेयर कंबाइन करते हैं, उसको हम क्या कहते हैं? बायोस्फीयर कहते हैं। चलो तो अब, अ, यहां ये देख लो, अ, एटमॉस्फेयर, लिथोस्फीयर और हाइड्रोस्फीयर, ये क्या आ गया? बायोस्फीयर हो गया, ठीक है। ये आपकी सबसे बड़ी यूनिट हो गई वो। ओके, नेक्स्ट आता है बायोस्फीयर रिजर्व। कौन कौन से हैं भारत में? तो ये बायोस्फीयर रिजर्व्स हैं, इंपॉर्टेंट हैं, सीधा सीधा क्वेश्चन पूछता है इसमें से। बेसिस ऑफ ओरिजिन is, किस चीज का बेसिस ऑफ ओरिजिन, किस चीज का बेसिस ऑफ ओरिजिन पूछ रहे हो? थोड़ा स्पेसिफिकली पूछो ना मैं। ओके, अब इसकी ट्रिक है, थोड़ा सा छोटे छोटे ट्रिक बनाई है, ठीक है, याद रखने के लिए। कोल्ड, ठीक है, हिम, हिम, हिम का मतलब क्या होता है? कोल्ड, ठंड, ठीक है। सो ये हो गया। नंदा देवी, देवी देवताओं का प्रदेश, उत्तराखंड, ठीक है। ओके, रन ऑफ कच्छ नाम से क्लियर है, रन ऑफ कच्छ कहां पर है? गुजरात में, ठीक है। तो <clears throat> जैसे फौज में बोला जाता है कि जो मध्य में रहते हैं उनको कभी अचानक मार नहीं पड़ती, ठीक है, जो आगे या पीछे, ठीक है, मध्य में चलते रहो, मुंडी नीचे करके भागते रहो। सो, अ, अचानक कभी मार नहीं पड़ती, ठीक है। ये कहां पर है? ये आपका मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़। पंचमढ़ी, ठीक है, पांच पन्ने, पांच पन्ने कहां मिलते हैं? मध्य प्रदेश में। अ, चलो शेचलम, चलो चलो हैदराबाद चलें, ठीक है। उस समय पर तेलंगाना की मूवमेंट चल रही थी तो तेलंगाना बनाना था, तो सब बोलते थे चलो तेलंगाना, अ, हैदराबाद चलो, ठीक है, चलो त-, हैदराबाद चलो या चलो दिल्ली चलो, तेलंगाना बनाना है, ठीक है। नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व, ये आपका ट्राई जंक्शन है, ठीक है, ये आपका केरल, तमिलनाडु, कर्नाटका वाला रीजन। अगस्था मलाई, ठीक है, मलाई खानी है तो आकर मिल, नहीं तो करेला मिलेगा, ठीक है। अ, मिल, मलाई खानी है, मलाई, अगस्था मलाई, मिल तमिलनाडु और <clears throat> करेला से केरल, तो केरल और तमिलनाडु के बीच में ये अगस्था मलाई आता है।
गल्फ ऑफ मन्नार, ठीक है, मन्नार कहां पर है आपका? तमिलनाडु में है। ओके, सिमलीपाल, सिम, उड़ीसा, जियो का फ्री सिम लेकर सब उड़ रहे थे, ठीक है, जियो का फ्री सिम लेकर सब उड़ रहे थे, उड़ीसा, ठीक है। सो ये हो गया आपका। सुंदरबन नाम से क्लियर है, सुंदरबंस, ठीक है। ओके, नॉकरेक, नॉक नॉक, बादल यहां पर नॉक करके नहीं आते, बारिश करते ही रहते हैं, ठीक है, knock knock. Okay, Kanchenjunga, Kanchenjunga Sikkim में। मनास, चतुर्मानुष कहां पर है? असम, चतुर्मानुष। ओके, दिहांग, डिब्रू साइकोवा, सो अगेन असम में। दिहांग दिबांग कहां पर है आपका? अरुणाचल में, ठीक है, दिहांग दिबांग अरुणाचल में। तो ये हो गए आपके बायोस्फीयर रिजर्व, ठीक है, बायोस्फीयर रिजर्व। नेक्स्ट आपका टर्म इकोसिस्टम, मैंने आपको बताया एक इंडिपेंडेंट फंक्शनल यूनिट है इकोसिस्टम, ठीक है। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट आपका एक इकोसिस्टम आता है वेटलैंड्स। अब वेटलैंड्स क्या होता है? देखिए, वेट प्लस लैंड, एक ऐसा पर्टिकुलर इकोसिस्टम जिसमें सबसे की कंपोनेंट है पानी, वाटर, ठीक है। पानी के इर्द गिर्द सारा का सारा कुछ है, मतलब पानी के इर्द गिर्द आपका बाकी जानवर हैं, पेड़ पौधे हैं, उन पे फर्दर जो है बाकी जो जानवर हैं, पूरा का पूरा जो कह लीजिए जीव जंतु हैं उस पानी पर निर्भर कर रहे हैं, ठीक है, इंडिपेंडेंटली उसी पे फंक्शन कर रहे हैं, तो उसको कहा जाता है वेटलैंड इकोसिस्टम। दुनिया का one of the most productive ecosystem इनको माना जाता है वेटलैंड्स को। इसीलिए जब हमने Environment प्रोटेक्शन की बात करते हैं तो वेटलैंड प्रोटेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट आता है। इसको लेकर सबसे इंपॉर्टेंट आता है रामसार वेटलैंड साइट्स, ठीक है, रामसार वेटलैंड साइट्स आती हैं। <clears throat> रामसार एक कन्वेंशन हुई थी, रामसार एक जगह का नाम है ईरान में, 2 फरवरी 1971 को ये हुई थी, इसलिए सेकेंड फेब को बनाया जाता है क्या, वर्ल्ड वेटलैंड डे मनाया जाता है, ठीक है। अब इसमें क्या है, वेटलैंड्स को प्रोटेक्ट करना है, ठीक है। तो इंडिया में कितनी रामसार वेटलैंड साइट्स हैं, कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखो। Okay, there are 5 organisational partners, यहां पर आप देख सकते हो बर्ड लाइफ, क्योंकि जहां पानी होगा वहां पर पक्षी होंगे, ठीक है। अ, आईयूसीएन ये एक इंटरनेशनल एनजीओ है, ठीक है, इंटरनेशनल एनजीओ है, international water for management institute, wetland international, world wide fund for nature, ठीक है। तो ये कुछ ऑर्गेनाइजेशंस हैं, अ, जो कि इसमें आती हैं। <clears throat> 80 हो गई हैं अभी, ठीक है, 80 हो गई हैं, तो इसको प्लीज 80 कर लीजिएगा, ठीक है, 80। तो ये, अ, पूरी की पूरी लिस्ट है। अब इसमें सारी याद रखनी है, बहुत मुश्किल है सारी याद रखनी, तो हम जो लेटेस्ट वाली 5 हैं जो इसी साल जनवरी में ऐड हुई हैं, ठीक है, इसी साल जो जनवरी में ऐड हुई हैं उनको हम कवर करेंगे, ठीक है, उनको हम कवर करेंगे। तो सबसे पहले देख लेते हैं <clears throat> अ, अनका समुद्र बर्ड, अ, सो इसको मैं आपको बता देता हूं, आम, ठीक है, आम, आम, ठीक है, अ, अनका समुद्र आघा नशमी, नाशिनी और मगाडी केर, ठीक है, थोड़ा नाम वो है। सो आम, आम कहां पर खाया? कर्नाटका में खाया। आम कहां खाया? कर्नाटका में खाया। और शोला का डोला <clears throat> और कहां पर कर रहे हो जाके? वो तमिलनाडु में जाकर कर रहे हो। शोला का डोला कहां पर जाके कर रहे हो? वैसे शोला जो वर्ड है ये आपको आगे चलकर देखेंगे, ये केरल से भी जुड़ा हुआ है, ठीक है। नेशनल पार्क की हम जब बात करते हैं तो केरल से रिलेटेड आता है। एनीवेज, सो, uh, करायवती बर्ड सेंचुरी और लॉन्गवुड शोला रिजर्व फॉरेस्ट ये कहां पर है? तमिलनाडु में है, ठीक है। तो आम खाया कर्नाटका में और शोला का डोला करा कहां पर जाकर? तमिलनाडु में, ठीक है। तो ये आपके, अ, जो है याद रखने का एक छोटा सा तरीका, <clears throat> इजी है, दो ही स्टेट्स में है, ठीक है, तीन, अ, कर्नाटका में, दो तमिलनाडु में, और ये हो गया आपका इंपॉर्टेंट। अब देखो इसमें ना अब यूपीएससी थोड़ा और डिटेल में जाने लग गया है, और इवन CDS और सीएपीएफ के एग्जामिनेशन में भी डिटेल, एनडीए में भी डिटेल में जाने लग गया है। अब उसमें क्या करता है, human made village irrigation tank build centuries back, ठीक है, ये क्वेश्चन आपका पूछेगा, ठीक है। अ, इस तरीके से भी क्वेश्चन जो है पूछता है, एक पर्टिकुलर बोलेगा कि कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट, ये कर्नाटका में है, ठीक है जी, अ, इसमें बार हेडेड गूज है, इस तरीके से तीन चार स्टेटमेंट देगा, फिर पूछेगा किसके बारे में बात हो रही है, ठीक है। तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। मॉन्ट्रियल रिकॉर्ड क्या है? वेटलैंड साइट्स में, ठीक है, वेटलैंड साइट्स में भी जो सबसे इंपॉर्टेंट है, ठीक है, उसको बोलते हैं मॉन्ट्रियल रिकॉर्ड, जहां पर इकोलॉजिकल करेक्टर या तो, अ, जो है चेंज हो गया है या हो रहा है या होने वाला है, ठीक है। Keoladeo national park Rajasthan, first site to be included in this list. Loktak lake है मणिपुर में 1993। सो ये कहां पर है? मॉन्ट्रियल रिकॉर्ड, ठीक है, कहां पर है? मॉन्ट्रियल रिकॉर्ड। नेक्स्ट आता है आपका, अ, वाटरफॉल्स इन इंडिया, ठीक है, वाटरफॉल्स इन इंडिया अगेन बहुत फैक्चुअल है। अ, इसके लिए आई वुड से कि ये एक बार आप just go through this list, क्योंकि इतनी ट्रिक्स हो चुकी हैं, हो सकता है कि कोई कहे कि इन सारी ट्रिक्स को याद करने के लिए भी एक ट्रिक चाहिए होगी, बट, uh, आइडिया हेयर इज कि इस पे बहुत ज्यादा क्वेश्चन नहीं पूछता है, तो इस पे मैंने ट्रिक नहीं बनाई है, ठीक है, क्योंकि इस पे हम ट्रिक बनाएं, uh, once in a while question पूछता है, जस्ट हैव अ लुक, ठीक है, जिसमें अब इंपॉर्टेंट जैसे दूध सागर फॉल्स है, ठीक है, जॉग फॉल्स है, ये इंपॉर्टेंट है, केम्प्टी वाटरफॉल्स हैं, फिर आपका दुधमा जो है वाटरफॉल्स है, ठीक है, उसके बाद आपका, अ, स्टैनले है वाटरफॉल्स, ये कुछ इंपॉर्टेंट वाटरफॉल्स हैं। अ, उसके बाद आपका धुआंधार वाटरफॉल्स है, ठीक है, एंड, अ, बारह पानी जो वाटरफॉल्स है, ठीक है, तीर्थगढ़ वाटरफॉल्स हैं, तो ये कुछ आपके इंपॉर्टेंट वाटरफॉल्स हैं जो आपको ध्यान में रखने हैं, ठीक है, अदरवाइज बहुत ज्यादा डिटेल में जाने की जरूरत नहीं। ये भी एक लिस्ट है जिसमें आप देख सकते हैं अलग-अलग वाटरफॉल्स, जैसे धुआंधार हो गया, अ, ठीक है, दूधसागर, दूधसागर साउथ में है, ठीक है, सहस्त्रधारा, ठीक है, और फिर आपका दूधसागर फॉल्स हो गया, Jog falls, Go, Gokak falls, that's it. ठीक है, चलो different types of ecosystem. The idea here is just have a look on these waterfalls, just don't worry about that much. ठीक है, अ, क्योंकि आना होगा तो उसी में आ जाएगा, अदरवाइज फिर बहुत ज्यादा इस पे ट्रिक बनाने की कोई फायदा नहीं है। बहुत सारे वाटरफॉल्स हैं। नेचुरल इकोसिस्टम, ठीक है, और जो करंट में न्यूज में है वो आपका पूछा जा सकता है। Natural ecosystem, terrestrial, aquatic ecosystem. Terrestrial में कौन-कौन से इकोसिस्टम आते हैं? फॉरेस्ट, ग्रासलैंड, डेजर्ट्स, ठीक है। इसमें क्या आता है? Fresh water, brackish water, marine water, aquatic में, ठीक है। इसको और दो पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, लॉटिक और लेंटिक। लॉटिक और लेंटिक, ये भी एक बार पूछा गया है। लॉटिक क्या होता है? लोटपोट होना। लोटपोट होना मतलब रनिंग, रनिंग वाटर है, लोटपोट होना, रनिंग वाटर। लेंटिक हो गया स्टैंडिंग वाटर इकोसिस्टम, जहां पानी खड़ा हुआ रहता है, ठीक है, जैसे लेक हो गया एक पर्टिकुलर कोई नदी में हो गया लो-, अ, लॉटिक रेनफॉल। एक टर्म एक बार और पूछा गया है, इको रेडिकल्स, ठीक है, ये आजकल बहुत ज्यादा चर्चा में है, खासकर जब भी कॉप की मीटिंग होती है ना, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज की, United Nations, uh, framework convention on climate change, UNFCCC, ठीक है, उसमें ये इको रेडिकल्स आजकल बहुत चर्चा में आते हैं। ये क्या है इको रेडिकल्स, ठीक है, ये इको रेडिकल्स क्या कहते हैं कि भाई जो ये दुनिया में ग्लोबल वार्मिंग की बात चल रही है ना, climate change की बात चल रही है, ये ना क्या हो रहा है कि हमने जो इंडस्ट्रियलाइजेशन अपनाई 200 साल पहले लगभग, अ, उसकी वजह से हो रहा है। तो इन दुनिया को ना, मतलब ये जो हम कह रहे हैं कि हम थोड़ा कार्बन एमिशन कम करेंगे, हम ये करेंगे, ये सिर्फ कॉस्मेटिक है, ये इससे होगा कुछ नहीं। इंडी-, दुनिया को, मैं इंडिया बोल रहा हूं, दुनिया को जो है डी इंडस्ट्रियलाइज्ड तरीके से जाना पड़ेगा, मतलब अपने लाइफस्टाइल में एक ड्रास्टिक चेंज करना पड़ेगा। जैसे पहले लोग रहा करते थे नेचर के साथ, वैसे ही रहना पड़ेगा, तब जाके जो है हम धरती को बचा सकते हैं। ये छोटे-छोटे स्टेप से धरती नहीं बचने वाली है, धीरे-धीरे सिविलाइजेशन यहां पर खत्म हो जाएगी, ऐसा कहना है। सर पर, अ, सहस्त्रधारा वाटरफॉल, अ, जो है उत्तराखंड में भी है, बिल्कुल ठीक कहा। जब हम, हम्म, जो है देहरादून से ऊपर की तरफ जाते हैं, बिल्कुल है सहस्त्रधारा, दो जगह भी हो सकता है, नेम सेम नाम, ठीक है, अ, अंकिता। ओके, सो ये है आपका इको रेडिकल्स। तो इको रेडिकल्स बेसिकली बिल्कुल कहते हैं कि ड्रास्टिक बदलाव होना चाहिए, मतलब ये छोटे मोटे स्टेप से लेने से कुछ नहीं होगा। तो एक, एक बार ये भी आपका क्वेश्चन पूछा गया इको रेडिकल्स। फिर उसमें वही deep ecology, shallow ecology. Deep ecology कहता है कि बहुत, अ, ह्यूमन, मतलब आप पहले ये समझो कि ह्यूमन बींग्स जो हैं ये पूरे इकोसिस्टम, देखो सबसे इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम क्या है, इको रेडिकल्स क्या कहते हैं, वो ये कहते हैं कि इंसान ने ये समझ लिया कि मैं बहुत इंटेलिजेंट आदमी हूं और मैं सबको डिसाइड करूंगा, प्लांट्स एनिमल सबके लिए। वो कह रहे हैं आप कुछ नहीं हो, आप एक छोटा सा पार्ट हो, पूरे के पूरे बायोस्फीयर का एक छोटा सा पार्ट हो आप, ठीक है, तो आप जो है बहुत ज्यादा मत करिए। तो वो है डीप ecology. शैलो ecology की हाँ ठीक है इंसान है टॉप पे। Uh, all eco radicals do is talk, if so concerned about earth let do something. Uh, हाँ बिल्कुल ठीक ठीक है, चलो ठीक है। बायोस्फीयर रिजर्व्स इन इंडिया हमने डिस्कस कर लिया है, ठीक है जी। और इसके बाद आता है नेशनल पार्क्स इन इंडिया। अब नेशनल पार्क्स कितने हैं? 106 हैं, सारे याद करने हैं जी नहीं, 106 याद करने बैठ गए तो नेशनल पार्क ही याद होंगे अगले 40 दिन में। चलो अब इसमें तरीका क्या है इसका? तरीका ये है कि जो इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क्स हैं वो आपको ध्यान में होने चाहिए, ठीक है। इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क्स को ध्यान में रखना है और इसकी कुछ ट्रिक्स हैं जहां पर ज्यादा नेशनल पार्क्स हैं तो इसकी ट्रिक जो है I got it from the internet, so I just pasted it, ठीक है। तो ये आप देख सकते हैं mnemonics for national parks, Deepu sacked man named Raj and I don't think कि इसको भी याद करना उतना वो है मुश्किल है। वैसे ही अगर आप इसको एक बार just have a look on this तो आपको कुछ नेशनल पार्क्स वैसे ही याद हो जाएंगे कि कहां कहां पर हैं, क्योंकि बहुत ज्यादा चर्चा में रहते हैं वो नेशनल पार्क्स, ठीक है। अदरवाइज ये ट्रिक भी है तो एक बार देख भी लेते हैं। Deepu sacked man named Raj and Kaas in Assam. So Deepu से जो है आपका दीपोर बील भी एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी है, सैक्ड, ठीक है, डिब्रू साइकोवा, ठीक है, मैन से मानस हो गया, फिर उसके बाद आपका नेम से नामेरी हो गया, राज से जो है राजीव गांधी ओरांग नेशनल पार्क, ठीक है, अब राजीव गांधी हटा दिया उस नाम से, कास से काजीरंगा हो गया, ठीक है। तो ये हो गया आपका एक ट्रिक। फिर कर्नाटका के नेशनल पार्क ही देख लो, अंश बैंड कुदरती नगट बैनर्स इन कर्नाटका, ठीक है। तो अंश से अंशी, बैंड से बांदीपुर, कुदरती कुदेरमुख, नगट से नागरहोल, बैनर से बानेरघट्टा, ठीक है। तमिलनाडु में कौन कौन से हैं, ठीक है, are you able to see this, ठीक है, आपको दिखाई दे रहा है, mad Indira's man Mukul Gand in Tamil Nadu, ठीक है। सो मैड से मधुमलाई, इंदिरा से इंदिरा गांधी नेशनल पार्क, मैन से गल्फ ऑफ मन्नार, मुकुल से मुकुर्ती, गंड से गोंडी नेशनल पार्क, ठीक है जी। अच्छा ठीक है, ये हंस क्यों रहे हो? ठीक है चलो, Sanjay Kanha and OM's mad band eat paan and sat in van and Pench Faizal in Madhya Pradesh, थोड़ा मुश्किल है, ठीक है। So Sanjay national park, Kanha national park, OM this Madhav national park, ये आपके ट्रिक है, ठीक है। तो I would say कि just have a look on this again, तो ये क्वेश्चन, बट हाँ ये ट्रिक से आपको कुछ याद रहेगा, ये डेफिनेटली ये फायदा है। केरल में Ravi silently prayer to three sholas in Kerala. अब ये जहां जहां शोलाज मिल रहे हैं ना, ये कहां पर हैं? ये शोला सारे केरल में है, ठीक है, ध्यान में रखना ये शोलाज। वो वाला शोला हमने पढ़ा था, वो कहां था? वो शोला जो अभी हमने वेटलैंड साइट्स वाला देखा था वो तमिलनाडु में था, तो ये तो कंफ्यूज मत करना इसको। तो यहां पर Ravikulam, Eravikulam national park, Ravi से इराविकुलम, साइलेंटली साइलेंट वैली, पेरियार, ठीक है, प्रेयर से पेरियार। सो उसके बाद शोला, तीन शोला हैं, पंपादुम शोला, मथिकम शोला और अनमुदई शोला, ठीक है, तीन शोला हो गए, ठीक है। तो ये आपके कहां पर हैं? केरल में है। उसके बाद आपका अंडमान निकोबार में Mount Harry takes sad Rani to Gandhi Gola camp, ठीक है, और in the middle of the north and south and Andaman Nicobar islands. बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी है। Mount Harry, so Mount Harriet हो गया, सैड से सैडल हो गया, रानी से रानी झांसी मरीन नेशनल पार्क, गांधी से Mahatma Gandhi marine national park, Gola से गोलाथिया, कैंप से कैंपल, ठीक है, मिडल से मिडल बटन, नॉर्थ से नॉर्थ बटन, साउथ से साउथ बटन। ये जहां बटन आ गए वो कहां पर है? वो अंडमान निकोबार में है, ठीक है। फिर हो गया आपका अंडमान निकोबार आइलैंड्स, तो ये कहां पर हो गए? ये हो गए अंडमान निकोबार के नेशनल पार्क्स, ठीक है। चलो अब हम चलते हैं वाइल्ड लाइफ रिजर्व्स। ये कुछ वाइल्ड लाइफ रिजर्व्स हैं आपके इंपॉर्टेंट वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज, खासकर अगर हम ये देखें सारिस्का, चंद्रप्रभा, ठीक है, चंदका, दमपारा, संजय गांधी कवाल, पोचारम, ठीक है, मुदुमलाई, पेरियार, ये कुछ इंपॉर्टेंट वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हैं। ओके, हिमांशु भी जुड़ गए हैं, चलिए बहुत बढ़िया। सो ये आपके रिसेंटली जो टाइगर रिजर्व्स ऐड हुए हैं, ठीक है, टाइगर रिजर्व जो रिसेंट वाले टाइगर रिजर्व्स हैं ये आपको बिल्कुल पता होनी चाहिए, ठीक है। श्री वेलुपतूर, मेगामलाई, ठीक है, रामगढ़ विषधारी, रानीपुर, वीरंगना और धौलपुर, ठीक है। तो ये हो गए आपके टाइगर रिजर्व जो रिसेंटली ऐड हुए हैं। नेक्स्ट हम चलते हैं ह्यूमन ज्योग्राफी में, ठीक है। ह्यूमन ज्योग्राफी भी आजकल पूछता है पेपर में, ठीक है। पेपर में, पेपर के बाद एक दो स्टूडेंट्स के सर वो क्वेश्चन पूछ लिया, वो तो हमने पढ़ा नहीं था, तो चलो इसको भी देख लेते हैं। देखो किसी भी देश की या दुनिया की जो पॉपुलेशन है वो इस मॉडल पे चलती है, ब्रॉडली इस मॉडल पे चलती है। समझते हैं कैसे। देखो पहले क्या होता है, जब एक एग्रीकल्चरल सोसाइटी होती है तो वहां पर हाई बर्थ रेट रहता है, हाई बर्थ रेट और हाई डेथ रेट रहता है, ठीक है। तो पॉपुलेशन क्या है, बहुत ज्यादा कांस्टेंट रहती है। अगर आप देखोगे दुनिया की पॉपुलेशन आज के समय पर 800 करोड़ क्रॉस कर चुकी है। 1800, सन 1800 में दुनिया की पॉपुलेशन 100 करोड़ थी जी, 100 करोड़। मतलब आप सोचो कि एंशिएंट टाइम से इतने सालों में, कितने हजारों सालों में 100 करोड़ हुई थी, और पिछले सवा दो सौ सालों में, 225 सालों में दुनिया की पॉपुलेशन 100 करोड़ से 800 करोड़ हो चुकी है, 700 करोड़ पॉपुलेशन ऐड हो चुकी है, ठीक है। तो यहां पर अब क्या हुआ है कि अगर यहां पर अगर आप देखोगे तो पॉपुलेशन, ओवरऑल पॉपुलेशन क्या है, कम है, ठीक है, ओवरऑल पॉपुलेशन कम है। फिर क्या होता है, धीरे धीरे आपका जो हेल्थ फैसिलिटीज हैं वो डेवलप हुई तो यहाँ पर डेथ रेट कम रहा, पर इनिशियली बर्थ रेट ज्यादा है। जैसे कि आप ग्रैंड पेरेंट्स में या पेरेंट्स में देखोगे तो काफी ज्यादा जो है बर्थ रेट था, मतलब इंडिया में 1950 से लेकर 80s तक बर्थ रेट काफी ज्यादा रहा। तो यहाँ पर पॉपुलेशन क्या होता है, एक्सपैंड होता है। फिर धीरे धीरे लोगों में कह लो एजुकेशन और बहुत सारे फैक्टर्स आते हैं, तो फिर आपका बर्थ रेट जो है डिक्लाइन होना शुरू हो जाता है, ठीक है। फिर बट यहाँ पर भी पॉपुलेशन बढ़ती है, पॉपुलेशन यहाँ पर भी बढ़ती है क्योंकि बर्थ रेट अभी भी डेथ रेट से काफी ज्यादा है। फिर एक पॉइंट ऐसा आता है कि दुनिया में अलग अलग देशों में, खासकर यूरोप में, यूरोप के बहुत सारे देशों में, जापान में, चाइना में, रशिया में जो है अब क्या हो गया है, बर्थ रेट और डेथ रेट लगभग बराबर हो चुका है। रादर कई जगह बर्थ रेट कम हो चुका है। तो वहाँ पर क्या हो गया, पॉपुलेशन डिक्लाइन होनी शुरू हो गई है। तो इसे बोलते हैं डेमोग्राफिक ट्रांजिशन मॉडल। डेमोग्राफी का मतलब, डेमो का मतलब पीपल, ग्राफी का मतलब स्टडी, लोगों की स्टडी, ठीक है, लोगों की पॉपुलेशन कैसे कैसे दुनिया में बढ़ती है उसका ये एक चार्ट है, बहुत बेहतरीन चार्ट है। अगर आप पूछे भारत कहाँ पर है, हमारा देश कहाँ पर है, हमारा देश ना बेसिकली ये सेकंड और थर्ड स्टेज में है। कुछ राज्य हमारे इस वाली स्टेज में चल रहे हैं अभी भी, ठीक है, जिसमें लाइक पॉपुलेशन ग्रोथ रेट ज्यादा है, ठीक है, और डेथ रेट कम हो चुका है। कई जो राज्य हैं वहाँ पर अगर आप देखोगे पॉपुलेशन जो बर्थ रेट है वो भी काफी नीचे जा चुका है, ठीक है। तो हम बेसिकली इस पर्टिकुलर में चल रहे हैं, लेट एक्सपेंडिंग वाली स्टेज में चल रहे हैं। और मान के चलो कि ये कहा जाता है कि 2060 या 70 तक जाकर जो है ये स्टेबलाइज होगा हमारी पॉपुलेशन, ठीक है। तो ये है हमारा डेमोग्राफिक ट्रांजिशन मॉडल। तो इसमें stage one, stage two, stage three, stage five. Stage five कौन सी होगी, जैसे कि मैंने आपको बताया जापान, चाइना, रशिया, वो इन जो है यूरोप के बहुत सारे देश उस से गुजर रहे हैं। इसीलिए कई बार आप जब सुनते हैं कि रशिया कह रहा है कि जी ज्यादा बच्चे करो, जापान कह रहा है ज्यादा बच्चे करो, हम सरकार जो है बहुत सारी फैसिलिटीज देगी, बहुत सारा पैसा देगा, तो आपके दिमाग में आता है यार ये कैसे हो रहा है, हमारे यहाँ पर कह रहे हैं कि नहीं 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 जी बिल्कुल आपको गवर्नमेंट की फैसिलिटीज नहीं मिलेंगी। रादर बीच में ये भी बात चली कि लॉ लाया जा सकता है, कानून लाया जा सकता है। तो ये बेसिकली हमारे यहाँ पर ऑलरेडी पॉपुलेशन काफी ज्यादा है, वहाँ पर डिक्लाइन होना शुरू हो गया है। चलो, तो ये हो गया आपका डेमोग्राफिक ट्रांजिशन मॉडल, ठीक है। तो ये इसमें ना लाइक आपको ये पिरामिड स्ट्रक्चर मिलता है। जैसे अब हमारा क्या है कि हमारी जो यूथ पॉपुलेशन है 35 से नीचे, 40 से नीचे पॉपुलेशन काफी ज्यादा है, तो हमारी पॉपुलेशन रिप्रोडक्टिव एज में बहुत ज्यादा है। तो इवन अगर लोग पॉपुलेशन डिक्लाइन है, बच्चे कम भी करेंगे तो भी पॉपुलेशन बढ़ेगी, क्योंकि रिप्रोडक्टिव एज में पॉपुलेशन काफी ज्यादा है, ठीक है, दैट इज द रीजन, ठीक है जी। चलो, चाइना के केस में क्या हो गया है, चाइना के केस में एज यू कैन सी ये वाला जो ग्रुप है, ये जो यंग वाला ग्रुप है, ये धीरे धीरे कम होना शुरू हो गया है।
चलो नेक्स्ट आता है पॉपुलेशन शेयर ऑफ, ये आपका जो सेंसस, सेंसस वाला टॉपिक है, ठीक है, सेंसस 2011, क्योंकि उसके बाद 2021 का हुआ नहीं है। अब ये कहा जा रहा है कि इलेक्शंस होंगे उसके बाद इसी साल 2024 में आपका सेंसस होगा जो 2021 का ड्यू है, उसके बाद कोविड की वजह से नहीं हुआ। अब ये क्वेश्चन आपका सीधा सीधा पूछता है, सबसे ज्यादा पॉपुलेशन उत्तर प्रदेश में, फिर महाराष्ट्र, फिर बिहार। दो अभी के जो डाटा ये कहता है, ऑफिशियल डाटा तो खैर सेंसस नहीं हुआ है, बट ये कहता है कि बिहार की पॉपुलेशन महाराष्ट्र को क्रॉस कर चुकी है। बट एनीवेज हम 2011 का सेंसस ही देखेंगे, महाराष्ट्र, बिहार, वेस्ट बंगाल, देन आंध्र प्रदेश, ये आपकी पॉपुलेशन है अलग अलग राज्यों की। अब देखो पेपर में कैसे पूछा गया, एक बार पेपर में क्या किया, पेपर में ये चार राज्य पूछे, ठीक है, ये चार राज्य पूछे, ये चार राज्य दिए, केरल, झारखंड, असम, पंजाब, और बोला इसको इंक्रीजिंग ऑर्डर में अरेंज कर दो पॉपुलेशन में। अब जिसने नहीं पढ़ा क्लीन बोल्ड। अब थोड़ा सा आपको सिर्फ ये टॉप के ही नहीं देखने हैं, ये भी ध्यान में देना है, ठीक है। जैसे पंजाब है, अब पंजाब और असम के केस में आपको लगेगा यार पंजाब की पॉपुलेशन ज्यादा होगी, प्लेन इलाका है, नदियों का, असम में ज्यादा पॉपुलेशन है पंजाब से, ठीक है, देन झारखंड, देन केरल, ठीक है। तो ये थोड़ा सा ध्यान में रखना है। अब ये, अब आपको होगे कि ऐसे तो बहुत सारा डाटा है, कितना ध्यान में रखेंगे। The idea here is again सारा याद नहीं कर सकते, ऑब्जर्वेशन आपको थोड़ा सा ऐसे भी सोचना है, जैसे असेंबली सीट्स देख लो, जो विधानसभा की असेंबली सीट्स होती हैं, ठीक है, उससे भी आप थोड़ा आइडिया लगा सकते हो, जहां पर कम है मतलब वहां पर पॉपुलेशन कम है, ठीक है। सो ये है आपका एक ब्रॉड सा आइडिया। रेलवे जोन्स, ठीक है, रेलवे जोन्स, ठीक है, जा सिमरन जा, जी ले अपनी जिंदगी। चलो, तो रेलवे जोन्स जो हैं बहुत इंपॉर्टेंट हैं। ये भी आपका क्वेश्चन कई बार match the following type of question में पूछता है, तो इसमें ये वाला चार्ट बहुत अच्छा लगता है मेरे को याद करने के लिए। तो देखो नॉर्थ, वेस्ट, साउथ और ईस्ट, ठीक है, ये तो चार हमारे इंपॉर्टेंट मेजर सिटीज हैं ही हैं, दिल्ली, मुंबई, चेन्नई एंड कोलकाता, ठीक है। अब थोड़ा सा बीच में आते हैं, सेंट्रल दैट इज इलाहाबाद, ठीक है, सेंट्रल इलाहाबाद, नॉर्थ वेस्ट, ठीक है, नॉर्थ वेस्ट जयपुर, ठीक है, और सेंट्रल वेस्ट सेंट्रल जबलपुर, ठीक है, फिर आपका south central Secunderabad, east central Hajipur, north east Gorakhpur, north east is north Guwahati, ये आपका नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर है, ठीक है, frontier, north east frontier Malegaon Guwahati, ठीक है, ओके। तो ये हो गया आपका, ये हो गया सेंट्रल सीएसटी मुंबई सेंट्रल वाला। ये अब आपको कहोगे मुंबई सेंटर में कहां से आ गया, ध्यान में रखना है, ठीक है, ये थोड़ा ऑफ है, अलग है ये, ओके। देन आपका आता है ईस्ट कोस्ट, ठीक है, ईस्ट कोस्ट, हाँ, साउथ ईस्ट वाला हो गया आपका बिलासपुर, ठीक है, और उसके बाद आपका हो गया south east, south east central Bilaspur, south east हो गया आपका कोलकाता, ईस्ट कोस्ट आपका हो गया भुवनेश्वर, एंड उसके बाद आपका मेट्रो कोलकाता, ये हो गया। ये सारे हमने कंप्लीट कर लिए। तो ये चार्ट से आपको थोड़ा सा ध्यान में रहेगा, इजी है रिकॉल करना, ठीक है, इजी है रिकॉल करना। ओके, नेक्स्ट आता है ट्राइब्स ऑफ इंडिया, ठीक है जी, tribes of India, tribes of India एक यूनिक डिस्टिंक्ट सोशल ग्रुप है जिनके अपने एक सर्टन कल्चर है, उसको हम शेड्यूल्ड ट्राइब्स या ट्राइब्स कहते हैं, ठीक है जी। So states with highest population of STs, तो ओवरऑल अगर हम देखें ओवरऑल पॉपुलेशन में, so that is Maharashtra, then, uh, sorry Madhya Pradesh, Maharashtra, Orissa, Rajasthan, Gujarat. अब परसेंटेज वाइज में अगर आप देखोगे तो लक्षद्वीप सबसे ज्यादा 94.8%, ठीक है, मिजोरम 94.4%, ठीक है, पॉपुलेशन जो है शेड्यूल्ड ट्राइब्स। देन आपका नागालैंड, मेघालय, ठीक है, तो इसको प्लीज ध्यान में रखना, इंपॉर्टेंट है। लक्षद्वीप है सबसे ज्यादा, लक्षद्वीप में फॉरेस्ट परसेंटेज भी सबसे ज्यादा है, ट्राइब का परसेंटेज भी सबसे ज्यादा है, ठीक है। और सबसे कम कहां पर है? पंजाब हरियाणा 0%, ठीक है, Punjab Haryana Delhi. States with no ST population Punjab Haryana Chandigarh Delhi Puducherry, ठीक है, यहां पर एसटी पॉपुलेशन नहीं है। <coughs> सो, पर ओवरऑल अगर आप देखेंगे uh, कुछ सोशल इंडिकेटर्स, सेक्स रेशो, ठीक है, चाइल्ड सेक्स रेशो, ये आपको बेटर मिलते हैं शेड्यूल्ड ट्राइब्स में, ठीक है। चलो, बट जो लिटरेसी रेट है, एम्प्लॉयमेंट रेशो है, ये थोड़ा कम है यहां पर। लिटरेसी रेट की बात करें, ओवरऑल एवरेज 73%, एसटीज में 59%, ठीक है, मेल और फीमेल जो रेशो है लिटरेसी रेट का, ठीक है, वो भी काफी फर्क है यहां पर, ठीक है। फिर ग्रॉस एनरोलमेंट रेशो भी काफी कम है, तो ये वाले फैक्टर्स जो हैं कंपैरेटिवली आपको यहां पर कम मिलते हैं। अब इसमें कुछ इंपॉर्टेंट ट्राइब्स की अगर हम बात करें, ठीक है, तो गद्दी ट्राइब है, गुज्जर्स एंड बकरवाल्स, ठीक है, कश्मीर और जम्मू वाले रीजन में। खैर गुज्जर्स आपको जो है, जो है राजस्थान हो गया, उत्तर प्रदेश हो गया, हर जगह मिलते हैं, बट लाइक ट्रांस ह्यूमैंस की अगर हम बात करें, ट्राइब्स की बात करें, देन भील ट्राइब हो गई, ठीक है, डोडिया ट्राइब, देन आपका चेंचू, ठीक है, इन आंध्र प्रदेश वाले पर्टिकुलर रीजन में, then Santhal tribe very important, Jharkhand Orissa वाले रीजन में, ठीक है। देन आपका चकमाज हो गया, ठीक है, चकमाज हो गया आपका त्रिपुरा वाले रीजन में और नॉर्थ ईस्ट में, ये न्यूज में भी थे चकमाज, ठीक है, जब खासकर ये मणिपुर वाला जो इशू था, मणिपुर में आपको बहुत ध्यान में रखना है, माइतीज को ध्यान में रखना है, और उसके अलावा आपको कुकीज, नागास को ध्यान में रखना है, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट। देन आपका अंगमी ट्राइब जो है नागालैंड जो पर्टिकुलर रीजन है और अरुणाचल वाला जो रीजन है, ठीक है, वहां पर ये ट्राइब्स मिलती हैं।
बहुत सारी ट्राइब्स हैं, मैं अगेन ब्रॉडली आपको एक बार बता दिया। इंटरनेशनल ट्रीटीज की बात करें तो ये इंटरनेशनल ट्रीटीज कौन कौन सी हुई हैं रिलेटेड टू Environment Ecology, बहुत ब्रीफली देखेंगे, बहुत ज्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे। सबसे पहले स्टॉकहोम कन्वेंशन हुआ 1972 में, जिसमें प्रोटेक्शन ऑफ Environment यूएनईपी बना, यूनाइटेड नेशंस Environment प्रोग्राम बना, जिसका हेडक्वार्टर कहां पर है? नैरोबी कीनिया में है, ठीक है। कन्वेंशन ऑन माइग्रेटरी स्पीशीज 1979 में वाइल्ड एनिमल्स को बचाने के लिए, ठीक है, वाइल्ड एनिमल्स को, जो जंगली जानवर हैं उनको बचाने के लिए, ठीक है। रामसर कन्वेंशन हमने पढ़ा अभी, रामसर कहां पर है? ईरान में एक सिटी है। रामसर कन्वेंशन वेटलैंड्स के लिए, वेटलैंड प्रोटेक्शन के लिए 71 में सेकंड फेब को बनाया जाता है वर्ल्ड वेटलैंड डे, ठीक है। इंडिया डेफिनेटली इसका पार्ट है, ठीक है। Convention on international trade in endangered species of wild flora and fauna, कई बार आपने सुना होगा चाइनीज मेडिसिन में ये पर्टिकुलर जानवर है जी, ये, अ, इसकी मेडिसिन में यूज होता है चाइनीज मेडिसिन में, तो इस तरीके की चीजों से बचाने के लिए, ठीक है। CITES, control and prevention of international trade in endangered species product derived from them, ठीक है, इसको वॉशिंगटन कन्वेंशन भी कहते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट साइट्स, ठीक है। नैरोबी डिक्लेरेशन क्या है? 10 साल बाद हुआ स्टॉकहोम डिक्लेरेशन के, कि भाई हाँ हमने 10 साल में क्या क्या अचीव किया, ठीक है। तो it was kind of a review thing. Vienna convention 1985 में ओजोन लेयर को लेकर, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल, क्योंकि ये पहली ऐसी ट्रीटी थी दुनिया में जिसमें सारे देशों ने एग्री किया यूनानिमसली, किसी भी देश ने मतलब ये नहीं किया, डिसएग्री नहीं किया। इसमें क्या था? ओजोन लेयर को बचाना, ठीक है, ओजोन लेयर को बचाना। ओजोन लेयर को क्यों बचाना है? यूवी, यूवी रेज जो कि सन से आती हैं, जो कि स्किन को डैमेज कर सकती हैं, प्लांट्स, एनिमल्स, ह्यूमन बीइंग सबको डैमेज कर सकती हैं। वहां पर एटीज में क्या देखा गया? ओजोन होल देखा गया अंटार्कटिका के पास में। ओजोन होल का मतलब क्या होता है? जो ओजोन लेयर थी स्ट्रेटोस्फीयर में वो धीरे धीरे कम होती जा रही है। होल मतलब ऐसा होल नहीं था, बट वो थिनिंग ऑफ ओजोन लेयर, ठीक है, is what we call the ozone hole, ठीक है, वो हो रहा था। उसको बचाने के लिए सारे देश इकट्ठा आए। ये कहा गया कि क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स जो कि सबसे बड़ा एक फैक्टर है इस ओजोन लेयर की डिप्लीशन में, इसको हम बंद कर देंगे, इसको बैन कर देंगे। ये मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल में डिस्कस किया गया। <coughs> एक आपका स्टॉकहोम कन्वेंशन पहले हमने डिस्कस किया जिसमें यूएनईपी बना। एक स्टॉकहोम कन्वेंशन 2001 में हुआ जिसमें कि बात की गई पीओपी की, पीओपी, ठीक है, POP is persistent organic pollutants. कई बार हम बात करते हैं ना कि डीडीटी है, ठीक है, या फिर हम कई बार बात करते हैं कि हम एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट हो रहे हैं ह्यूमन बींग्स, ठीक है, या फिर डीडीटी जो है पहले यूज किया गया बहुत ज्यादा, अब वो जो इंसेक्ट्स हैं वो रेजिस्टेंट हो गए हैं, ठीक है। तो ऐसे पॉल्यूटेंट्स जो कि स्टे कर जाते हैं आपकी बॉडी में, ठीक है, परसिस्टेंटली लंबे समय तक, ठीक है, उनको एलिमिनेट करना, जिसकी वजह से क्या होता है, कोई बता सकता है मेरे को? दो टर्म्स हैं, Bio accumulation, bio magnification, ठीक है, एक्यूमुलेट होना धीरे धीरे जो है, इसीलिए कैंसर के पेशेंट्स बढ़ते जा रहे हैं दुनिया में, क्योंकि जो हम खाना खा रहे हैं उसमें बहुत सारे पेस्टिसाइड्स हैं, that is keep on accumulating in your body, ठीक है, सो that is accumulate हो रहा है। फिर जब वो फूड चेन में ऊपर की तरफ जाता है तो वो मैग्नीफाई भी होता है, क्योंकि एक जो टॉप लेवल का कह लीजिए फूड चेन में जो टॉप लेवल पे बैठा है वो और ज्यादा कंज्यूम कर रहा है, ठीक है, उसमें मल्टीप्लाई हो रहा है वो, वो जो पॉल्यूटेंट्स हैं, ठीक है, जिसकी वजह से डेथ हो रही है, ठीक है। चलो, waste covered by the Basel convention. अब ये वेस्ट को लेकर भी है, ठीक है, बहुत सारा वेस्ट है, जैसे कि क्लिनिकल वेस्ट है, जो, जो भी आपका हॉस्पिटल्स हैं, ठीक है, उनके वेस्ट है, माइनिंग वेस्ट है, इंडस्ट्रियल वेस्ट, एग्रीकल्चरल वेस्ट, ठीक है, देन ई वेस्ट हो गया, शिप्स हो गए, जो आप लैपटॉप, मोबाइल, कंप्यूटर्स, ठीक है, ये आप यूज करके कहाँ जाता है ये, तो ये सारा वेस्ट को रिसाइकिल करना। जैसे अभी रिसेंटली एक रिसर्च आई है बैटरी ऑपरेटेड, ये जो हम ईवी इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की बात कर रहे हैं, तो एक थ्योरी, एक रिसर्च ये कह रही है कि electric vehicles are 180 times more polluting than the normal vehicles. मतलब उन्होंने बिल्कुल अलग कर दिया। उन्होंने कहा कि जी आप ये बैटरी को रिचार्ज करना और बैटरी का जो यही, ठीक है, जब 8-9 साल बाद वो खत्म हो जाएगा, उसकी लाइफ खत्म हो जाएगी, उसके बाद आप उसका क्या करोगे, ठीक है, कोई वो नहीं है, लिथियम आयन वहां पर रहेगा विच इज वेरी पॉइजनिंग, ठीक है, so that is the impact of that, ठीक है। तो ये इस तरीके से जो है वेस्ट को किस तरीके से ठीक किया जाए दुनिया भर में। चलो आगे चलते हैं। एक बहुत फेमस समिट हुई थी 1992 में, जिसको रियो अर्थ समिट कहा जाता है, सिंपली अर्थ समिट कहा जाता है, और एक्चुअली इसका नाम था United Nation Conference on Environment and Development, ठीक है। इसी के बाद आपका दुनिया भर में बहुत सारी सीओपीज होती हैं, आजकल आप पढ़ते होंगे कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज। तो 1992 में, ठीक है, और यहां पर जो है तीन इंपॉर्टेंट चीजें साइन की गई, Convention on Biological Diversity, United Nation Framework on Convention on Climate Change, जिसकी अभी कॉप 28 हुई थी अभी रिसेंटली, कॉप 28, ठीक है, और UNCCD, United Nations Convention to Combat Desertification, ठीक है, डेजर्टिफिकेशन। सो biodiversity के बारे में क्या कहता है कि जो जैव विविधता है उसको बचाना है, बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी को बचाना है। बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी क्या होता है? Plants, animals, organism, genetic diversity, सब कुछ जो है बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी में आता है ब्रीफली, ठीक है। तो ये जो है इसको हमें बचाना है, इसका सतत यूज करना है, सस्टेनेबल यूज करना है, सतत विकास करना है, और इस तरीके से रिसोर्सेज को यूटिलाइज करना है कि सबको मिले, ठीक है। सो ये आपका कन्वेंशन ऑन बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी में कहा गया। कार्टिजिना प्रोटोकॉल बायोसेफ्टी की बात करता है, बेसिकली ये बीटी कॉटन, बीटी ब्रिंजल, ठीक है, इसको इंट्रोड्यूस करने से पहले आप सोचे समझें, ठीक है। नगोया प्रोटोकॉल अगेन <clears throat> जेनेटिक रिसोर्सेज को फेयर यूटिलाइजेशन की बात करता है। यूएनसीसीडी डेजर्टिफिकेशन, डेजर्ट्स जो हैं लगातार बढ़ते जा रहे हैं, पेड़ों की कटाई हो रही है, डेजर्ट्स का प्रभाव बढ़ता जा रहा है। इससे क्या होगा, बंजर जमीन बढ़ेगी, इससे एग्रीकल्चर की प्रोडक्टिविटी कम होगी, रादर बढ़नी चाहिए क्योंकि हम पॉपुलेशन में बढ़ते जा रहे हैं, दुनिया की पॉपुलेशन में बढ़ते जा रहे हैं। So need is to combat this desertification, ठीक है। <clears throat> Kyoto protocol green house gas emissions को कम करने के लिए कहा गया, ठीक है। ये इसमें पहले बाइंडिंग नहीं था और इसमें दो सेट ऑफ नेशंस हो गए, एक डेवलपिंग कंट्रीज एक डेवलप्ड कंट्रीज, ठीक है जी। डेवलपिंग कंट्रीज ने कहा कि भाई साहब ये जो रायता है climate change का, ग्लोबल वार्मिंग का, ये हमने नहीं फैलाया है, ये डेवलप्ड कंट्रीज का फैलाया हुआ है। वहां पर ये इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आई, वहां पर ये एमिशन होने शुरू हुए, ठीक है, जिसकी वजह से नुकसान हो रहा है। ओके, तो ये ग्रीन हाउस गैसेस कौन कौन सी हैं ये हमने डिस्कस कर लिया था। इसकी मैंने एक ट्रिक भी बताई थी, मीना काजल लगा कर आना, ठीक है। चलो, ये पेरिस क्लाइमेट डील हुई बहुत फेमस 2015 में, जिसमें कहा गया कि हमें दुनिया के टेम्परेचर को डेढ़ डिग्री सेल्सियस तक रोकना रो, रोकना है, मतलब मैक्सिमम दो डिग्री सेल्सियस पे तो बढ़ने ही नहीं देना है, कोशिश करनी है कि डेढ़ डिग्री सेल्सियस पे हम उसको रोक दें, मैक्सिमम टारगेट दो, दो डिग्री सेल्सियस। अब सवाल आता है कि ये दो डिग्री क्या है, मतलब जब इंडस्ट्रियलाइजेशन शुरू हुई थी तब अगर टेम्परेचर दुनिया का एक्स था, तो अब जो है हमें कोशिश करनी है कि x plus two degree Celsius से ऊपर नहीं जाना चाहिए। तो अभी कितना ऑलरेडी बढ़ चुका है इंडस्ट्रियलाइजेशन पिछले 200 सालों में, लगभग 1.2 डिग्री सेल्सियस जो है दुनिया का टेम्परेचर ऑलरेडी बढ़ चुका है एवरेज टेम्परेचर। तो हमारे पास बहुत ज्यादा रूम नहीं बचा है, ठीक है, अगर अभी इमीडिएटली एक्शन नहीं लिया गया तो गड़बड़ हो जाएगी। <clears throat> फिर उसमें जो है ये कहा गया कि हम रिव्यू करेंगे हर साल, ठीक है। फिर इंडिया ने भी कहा, ठीक है, अगर हम ओवरऑल एमिशंस में बात करें तो चाइना का सबसे ज्यादा है, पर कैपिटा में चाइना कम हो जाता है क्योंकि ये 140 करोड़ से जब डिवाइड करता है तो कम हो जाता है। फिर आपका यूएस हो गया, फिर इंडिया हो गया, ठीक है। कॉप 28 में कुछ डिसाइड किया गया। कॉप 28 अभी रिसेंटली कहां पर हुई कॉप 28, कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखो, ठीक है। जिसमें कहा गया कि 200 कंट्रीज ने कहा कि हम फॉसिल फ्यूल से दूर जाएंगे। पहले ये कहा गया ट्रांजिशन अवे की जगह लिखा गया कि एलिमिनेट करेंगे, फिर इंडिया ने कहा कि नहीं नहीं एलिमिनेट नहीं, ट्रांजिशन अवे, धीरे धीरे दूर जा रहे हैं हम उसमें, ठीक है। ग्लोबल रिन्यूएबल्स एनर्जी एफिशिएंसी को बढ़ाएंगे, लॉस और डैमेज एक फंड क्रिएट किया जाएगा डेवलपिंग कंट्रीज को सपोर्ट करने के लिए, ठीक है, यूएई में, वेरी गुड, ठीक है, यूएई दुबई बिल्कुल ठीक। ग्लोबल गोल ऑन अडेप्टेशन, ठीक है, ये बात की गई। और ट्रिपल न्यूक्लियर एनर्जी की जाएगी, कोल ट्रांजिस्ट, ये सीधा सीधा क्वेश्चन पूछेगा, ये मैं ऐसे ही नहीं पढ़ा रहा हूं, ठीक है। Consider the following statements about COP 28, 1 2 3, फिर पूछेगा 1 2 3 आर करेक्ट, 1 2 करेक्ट, ठीक है, इस तरीके से क्वेश्चन बनता है आपका। ग्लोबल कूलिंग प्लेज, ठीक है, तो इसमें कहा गया कि 66 नेशनल गवर्नमेंट्स ने कहा कि हम कूलिंग रिलेटेड एमिशंस को कम करेंगे across all sector by at least 68% globally, और देन आपका चैंप इनिशिएटिव, ये ध्यान रखना चैंप क्या है। चैंप की फुल फॉर्म है coalition for high ambition multi level partnership, ठीक है, फॉर क्लाइमेट एक्शन, ये लॉन्च किया गया, ठीक है, जिसमें एफिशिएंट प्लानिंग, फाइनेंसिंग, इंप्लीमेंटेशन होगी। और 500 बिलियन डॉलर की बात की गई, अभी तक दिया कुछ नहीं गया है बट बात की गई है 500 बिलियन डॉलर इन 2025, ठीक है जी। Global river cities alliance, GRCA, green credit initiative, ये इंडिया के द्वारा लेड इनिशिएटिव थे। नेक्स्ट आता है आपका एक अंटार्कटिक ट्रीटी, जिसको बोला जाता है मैड्रिड प्रोटोकॉल। मैड्रिड किसकी कैपिटल है? स्पेन की, ठीक है। तो ये आपका आ, है अंटार्कटिक ट्रीटी। अंटार्कटिक ट्रीटी में क्या कहा गया है कि जो अंटार्कटिका है वो किसी देश का नहीं है, ये कॉमन मैनकाइंड का है, मानवता का है, तो इसमें कोई देश जाकर उसको कब्जा करने की कोशिश ना करे, ठीक है। तो ये सबने ट्रीटी साइन की कि हाँ हाँ हम इसको एग्री करते हैं कि इसको हमें कॉमन यूजेज में लाना है, ठीक है, किसी भी तरीके से कोई ऐसी एक्टिविटी नहीं करनी है जो ग्लोबल पीस के खिलाफ हो और वहां के Environment के खिलाफ हो, सबसे इंपॉर्टेंट, ठीक है। तो इंडिया के मैत्री और भारती स्टेशंस, ठीक है, और उसके अलावा जो है हिमाद्री स्टेशन कहां पर है? आर्कटिक रीजन में, ठीक है, आर्कटिक रीजन में हिमाद्री। ओके, मिनीमाटा कन्वेंशन मरकरी से रिलेटेड है। मिनीमाटा एमएम से याद रख लेना, एमएम मिनीमाटा मरकरी, ठीक है। और ये आपका biodiversity आईची टारगेट्स थे, ठीक है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि ये 2010 से लेकर 2020 तक था, ठीक है, तो ये चला गया अभी, ठीक है। कार्बन डाइऑक्साइड को कैप्चर कैसे किया जा सकता है, अब इसको लेकर बहुत ज्यादा चर्चा चल रही है। बीच में कुछ लोग कह रहे हैं कि ना ऐसे क्या करो, जैसे मैं दिखाता हूं आपको, इंटरेस्टिंग लोग जो है आइडियाज दे रहे हैं कि जी आप ना स्पेस में स्क्रीन लगा दो, बड़ा सा मिरर लगा दो, बड़े बड़े मिरर्स लगा दो, तो सनलाइट आएगी वहीं से टकरा कर वापस चली जाएगी, ठीक है, सनलाइट सरफेस पे पहुंचेगी नहीं, जब पहुंचेगी नहीं तो एब्जॉर्ब कहां से होगी, ठीक है। तो इस तरीके से बहुत सारे जो है आइडियाज नए नए दिए जा रहे हैं, but that is very tough to implement. The simple easy idea here is कि आप पेड़ पौधे लगाएं, कार्बन एमिशंस कम करें, ठीक है। चलो नेक्स्ट हम एक छोटा सा टॉपिक कर लेते हैं, ओशियन ओजोन डिप्लीशन। अभी हमने डिस्कस कर लिया स्ट्रेटोस्फीयर में ओजोन क्या है, कम होता जा रहा है। दो, अब हमने उसको रिवर्स कर लिया है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स को बंद कर लिया, पर हाइड्रोफ्लोरोकार्बन्स जो हमने इंट्रोड्यूस किए थे उसमें एक और प्रॉब्लम आ गई, ठीक है। हाइड्रोफ्लोरोकार्बन्स ओजोन को कोई दिक्कत नहीं करता है, पर एक पोटेंशियल ग्रीन हाउस गैस है। अब ये कहा कि हाइड्रोफ्लोरोकार्बन्स को भी हटाया जाए, तो ये किसमें डिसाइड हुआ? किगाली अमेंडमेंट में, किगाली अमेंडमेंट में, ठीक है, किगाली अमेंडमेंट में, बहुत इंपॉर्टेंट।
फिर उसके बाद आता है ओशन एसिडिफिकेशन। ये ओशन एसिडिफिकेशन क्या होता है? देखिए <clears throat> जो कार्बन डाइऑक्साइड है ना दुनिया में, कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो अलग-अलग फॉर्म्स में है, जैसे blue carbon, green carbon, black carbon, brown carbon. अब ये क्या होता है जी? देखो ग्रीन कार्बन होता है जो पेड़ पौधों में, जो पेड़ पौधे कार्बन डाइऑक्साइड को एब्जॉर्ब कर लेते हैं उसको हम बोलते हैं ग्रीन कार्बन। एक होता है ब्लू कार्बन। ब्लू कार्बन होता है जो ओशियंस जो है आपके एब्जॉर्ब करते हैं। तो ओशियंस क्या करते हैं, H two O plus C O two, वो कार्बन को कैप्चर करते हैं और बनाते हैं एच टू सी ओ थ्री, ठीक है, H two C O three that is carbonic acid, ठीक है, कार्बोनिक एसिड। अच्छा, अब इससे क्या हो रहा है कि जैसे जैसे कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ती जा रही है एटमॉस्फेयर में, ओशियंस जो है ज्यादा कार्बन डाइऑक्साइड को कैप्चर कर रहे हैं। तो इससे क्या दिक्कत हो रही है? इससे ये दिक्कत हो रही है कि कार्बोनिक एसिड बढ़ता जा रहा है। अच्छा, फिर उससे क्या दिक्कत है? उससे ये दिक्कत है कि ये जो कार्बोनिक एसिड है ये होता है H plus H C three C carbonate. तो ये जो बहुत सारे एनिमल्स हैं, मेरीन एनिमल्स हैं या समझ लीजिए समुद्री जीव जंतु हैं, वो अपनी शेल, जो आउटर शेल है वो बनाते हैं कैल्शियम कार्बोनेट से, ठीक है। तो अब वो क्या हो रहा है, वो कैल्शियम कार्बोनेट नहीं बना पा रहे हैं, उससे कैल्शियम कार्बोनेट से कैल्शियम बाइकार्बोनेट बन जा रहा है और वो मतलब उनको अपनी शेल नहीं बना पा रहे, शेल नहीं बना पा रहे तो वो जीवित नहीं रह पा रहे, ठीक है, उन पे जो उनके प्रे हैं वो हमला कर दे रहे हैं, मतलब अपनी प्रोटेक्टिव लेयर नहीं बना पा रहे, ठीक है, आप ऐसे समझ लो अपना घर नहीं बना पा रहे, ठीक है। तो उससे उनको दिक्कत क्या हो रही है, धीरे धीरे they are eliminating. तो that is, अब ये ओशन एसिडिफिकेशन से क्या हो रहा है, एसिडिफिकेशन का मतलब क्या है, ठीक है, एसिड बनना मतलब उसका पीएच जो लेवल है, पानी का पीएच लेवल कम होता जा रहा है। एग्जाम्पल के लिए अगर मैं आपको बताऊं तो एग्जाम्पल के लिए अगर आप पीएच लेवल को देखोगे, एटीन हंड्रेड्स में दुनिया का जो ओशंस का पानी था उसका पीएच लेवल मोर देन एट था, ठीक है। अब ये धीरे धीरे बहुत स्लाइटली कम हो रहा है, मतलब ऐसा सडनली ये नहीं है कि बिल्कुल पांच हो गया पीएच, ठीक है, एसिडिक वाटर ऐसा नहीं हुआ, बट थोड़ा सा चेंज भी it can lead to disastrous consequences. So that is what we call the ocean acidification, ठीक है, इसको हम क्या कहते हैं, ओशन एसिडिफिकेशन कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आता है climate change, global warming. Global warming का मतलब क्या है, ग्लोब इज वार्मिंग, धरती गर्म हो रही है। Climate change बिगर टर्म है, ब्रॉडर टर्म है। Climate change में हम क्या कहते हैं, धरती तो गर्म हो ही रही है, उसकी वजह से बहुत सारे और इंपैक्ट हो रहा है, जैसे आपका साइक्लोन्स हैं, अर्थक्वेक्स हैं, ठीक है, बहुत सारे जो नेचुरल फिनोमिनाज हैं उनकी फ्रीक्वेंसी बढ़ गई है, ठीक है, ओशन करंट्स की जो चेंजेस हो गए हैं, रेनफॉल पैटर्न चेंज हो रहे हैं, कई जगह सूखा ज्यादा पड़ रहा है। तो ये क्या है, ये ब्रॉडली climate change में आता है, ठीक है, उसकी वजह से ये नुकसान हो रहा है।
सो ये blue carbon, green carbon, brown carbon, black carbon. Black carbon basically black soot. जब आपने मान लो कोई ईंधन जलाया, कोई भी लकड़ी जलाई, पेट्रोल जलाया, तो उसमें जो इनकम्प्लीट कंबशन हुई, ठीक है, वो क्या कहलाता है? ब्लैक कार्बन कहलाता है। जब वो कंप्लीट बर्न हो जाता है वो ब्राउन कार्बन कहलाता है। दोनों ही खतरनाक हैं, बट इन दोनों में सबसे ज्यादा खतरनाक ब्लैक कार्बन है, क्योंकि ये ब्लैक, ब्लैक कलर क्या करता है? बहुत ज्यादा एब्जॉर्ब करता है, एल्बिडो कम होता है। स्नो में हमने क्या पढ़ा था? एल्बिडो ज्यादा है। डार्क कलर में क्या होता है? एल्बिडो कम होता है, ज्यादा एनर्जी को रिसीव करेगा, ज्यादा एनर्जी को एब्जॉर्ब करेगा, ज्यादा एनर-, अब मान लो यही ब्लैक कार्बन आइस में जाकर डिपॉजिट हो जाए, जो सनलाइट रिफ्लेक्ट हो जानी थी वो एब्जॉर्ब हो गई। एब्जॉर्ब होने के बाद क्या होगा? बर्फ को जल्दी पिघला देगा, ग्लेशियर्स को जल्दी पिघला देगा, ठीक है, खत्म कहानी, ठीक है। जो नदियां, जो नदियां ग्लेशियर्स फेड हैं, ग्लेशियर से पिघल कर पानी आ रहा है, तो आप कह रहे हैं तो बहुत अच्छा है, ज्यादा ग्लेशियर पिघल कर आ जाएंगे, कुछ समय के लिए ज्यादा पानी आएगा, but over the period of time वो ग्लेशियर्स खत्म हो जाएंगे। अगर ग्लेशियर्स खत्म हो गए तो क्या होगा? ठीक है, जो नदियों में पानी आ रहा था वो खत्म हो जाएगा, धीरे धीरे सूखा पड़ जाएगा। चलिए, तो ये हो गया आपका एक छोटा सा टॉपिक। एक टर्म आता है कार्बन ऑफसेट, ठीक है, कार्बन ऑफसेट। कार्बन ऑफसेट क्या होता है? बेसिकली भाई एक तरीका निकाला गया कि भैया यार बहुत, मतलब ऐसे सुनने में लग रहा है ना, बड़ी प्रॉब्लम चल रही है, तो अब क्या किया जाए, सॉल्यूशन क्या है? तो ये कहा गया कि मान लो जैसे एक कंपनी है, बहुत अच्छा काम कर रही है, पेड़ पौधे लगा रही है, बहुत सारा कार्बन डाइऑक्साइड को कैप्चर करने में मदद कर रही है, तो उससे आप क्या करो, उसको फंड करो एक तरीके से। तो फंड कैसे करो? एक कंपनी जो कि बहुत ज्यादा एमिशंस कर रही है वो इसको पैसा दे, ये इसको, ये इसको कार्बन क्रेडिट दे। कार्बन क्रेडिट मतलब कि कितने टन कार्बन डाइऑक्साइड जो है मैंने कैप्चर कर लिया, ठीक है। मान लो मैंने इतने पेड़ लगाए जिससे कि 10 टन कार्बन डाइऑक्साइड जो है कैप्चर हो गया, मतलब कार्बन डाइऑक्साइड कैप्चर हो गया। तो 10 टन मार्केट में आपने एक रेट तय कर दिया कि एक टन का, जैसे एक केजी सेब 100 रुपए किलो है, वैसे समझ लो, ठीक है। तो 10 टन का कितना हो गया, मान लो एक टन का 100 रुपया है, 10 टन का 1000 रुपया हो गया। तो ये कंपनी दूसरे कंपनी को 1000 रुपये दे देगी, ठीक है, समझने के लिए, ठीक है, ओके। तो ये देखो इस तरीके से मिरर्स लगा दिए जाए। एक टर्म आता है यूट्रोफिकेशन, ये भी एक बार पूछा गया है, दो तीन बार पूछा गया रादर। यूट्रोफिकेशन क्या होता है? जितने भी आपके, अ, न्यूट्रिएंट्स हैं, ठीक है, जैसे आपने, अ, खेतों में छिड़काव किया, केमिकल्स फर्टिलाइजर्स का छिड़काव किया, वो पानी में बहकर कहां चले गए? ओशन बॉडी में, लेक्स में चले गए। अब लेक्स में जाने के बाद क्या हुआ, ये न्यूट्रिएंट्स की वजह से एल्गी की ग्रोथ, ग्रोथ हुई, algal bloom, algal bloom, algae की ग्रोथ हुई। एल्गी ने क्या किया, एल्गी ने जो पानी में डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन था, डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन था वो सारा का सारा खर्च कर लिया, खर्च कर लिया इन द सेंस कंज्यूम कर लिया।
तो अब जब उसने ऑक्सीजन कंज्यूम कर लिया तो क्या होगा, फिश के लिए, बाकी जीव जंतुओं के लिए ऑक्सीजन बचा ही नहीं, तो खत्म हो जाएंगे, मर जाएंगे, ठीक है। तो इसको बोला जाता है यूट्रोफिकेशन। तो ये, अ, मतलब न्यूट्रिएंट्स का नदी में, लेक्स में पहुंचना कोई अच्छी बात नहीं। इस तरीके से देखो, इस तरीके से पूरा का पूरा ग्रीन कलर की ऐसे काई जम जाती है, तो इसमें फिश, बाकी जीव जंतु खत्म हो जाते हैं, ठीक है। तो this is what we call the eutrophication. तो यहां पर आज का सेशन समाप्त होता है। बहुत बहुत धन्यवाद। तो ये था आपका ज्योग्राफी का पूरा का पूरा सफर। आई होप हमने कोई ऐसा टॉपिक जो है नहीं मिस किया है, कोई ऐसा टॉपिक नहीं है जो हमने छुआ नहीं है। तो ये आठ से नौ घंटे का ज्योग्राफी का पूरा पावर पैक्ड सेशन था। आई होप ये आपको बहुत मदद करेगा पेपर में। इससे बाहर कोई क्वेश्चन आपको मिले, uh, उसका बहुत कम चांस है। मैंने कोई भी एरिया ऐसा नहीं है जो कवर नहीं किया है। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत थैंक यू सो मच। कल और परसों क्लास नहीं होगी, मंडे को क्लास होगी, मंडे को दो क्लासेस होंगी। इकोनॉमी जो है, पूरी इकोनॉमी एक दिन में दो लेक्चर्स में हम कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद हम पॉलिटी पे चलेंगे, हिस्ट्री पे चलेंगे, ये सारे के सारे सेशंस हम डिस्कस करेंगे। सो आई एम होपिंग कि ये सेशंस आपके लिए थोड़ा, अ, जो है काफी ज्यादा जो है मदद कर रहे हैं। If you, if that is so, please do share the sessions with other students as well, it is important. और जो भी इन सेशंस को देख रहे हैं सब्सक्राइब, uh, जरूर कर लेना, क्योंकि इट इज, uh, सेशंस में क्या हो रहा है कि बहुत सारे स्टूडेंट कह रहे हैं सर आपका कंटेंट बहुत अच्छा है, लाइक मेरे को पर्सनली मैसेज कर रहे हैं, बट ये पहुंच नहीं रहा बहुत बच्चों तक। तो मैंने कहा यार वो आप लोगों को पहुंचाना है। My, my motive is to give you the best of the material, best of the content which is helpful for your examination, not without, without, uh, you can say beating around the bush, ठीक है। और, uh, idea here is that you should take this, uh, sessions to the most of the students. Thank you so much, take care. Current affair नहीं जी, करंट अफेयर आज नहीं है क्योंकि मैं प्रिपेयर नहीं कर पाया हूं, क्योंकि मैं इसी में लगा हुआ था। करंट अफेयर जो है मोस्ट प्रोबेबली हम कल कवर कर लेंगे, ठीक है। Thank you so much, take care.